Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So paper one के फाइनल रिवीजन के लिए लॉजिकल रीजनिंग यूनिट का फुल सिलेबस सेशन आज मैं लेकर आई हूँ। इस यूनिट के जितने भी इंपॉर्टेंट और मोस्ट रिपीटेड कॉन्सेप्ट्स हैं उन पर हमारा मेजर फोकस रहेगा। सो, फैलेसीज क्या होती हैं, इंडियन लॉजिक का जितना भी पार्ट है वो भी आज के सेशन में हम कवर करने वाले हैं। तो स्टूडेंट्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप सभी इस डिस्कशन में एंड तक जरूर बने रहिएगा।
टॉपिक की ओर जो कि है classical square of opposition. So इसमें सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे पहली चार चीजें हमारे पास ये होती है कि हमें ए ई आई ओ का कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। सो, अगर आपको ये नहीं पता तो मैं आपको बता देती हूँ कि इसमें ए का मतलब होता है ऑल, ई का मतलब होता है नो, आई का मतलब होता है सम और ओ का मतलब होता है सम नॉट. तो इन चीजों को आप ऐसे नोट कर लीजिए, ए ई आई ओ। दूसरी चीज यहाँ पर आपको ये ध्यान रखनी है कि ए ई आई ओ ऐसे इसको नहीं लिखना है कभी भी, ओके। इसको इसी सीक्वेंस में लिखना है ए ई आई एंड ओ। अगर आप लोग इसका सीक्वेंस चेंज कर दोगे तो आपका सारा कॉन्सेप्ट गलत हो जाएगा। क्लासिकल स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन यानी कि विपक्ष का शास्त्रीय वर्ग जो है इसका सारा लॉजिक आपका गलत हो जाएगा और आप करेक्ट आंसर को आइडेंटिफाई नहीं कर पाओगे। ओके, सो ये है ए ई आई ओ का कॉन्सेप्ट। अब यहाँ पर इस चार्ट में आप लोग देख सकते हो कि ए और ई के बीच में कॉन्ट्रारी लिखा है, कॉन्ट्राडिक्टरी लिखा है, सब कॉन्ट्रारी है और सब ऑल्टरेशन, ये चार टर्म्स यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी। ठीक है, ये चार टर्म्स क्या करती हैं, ये चार टर्म्स ए ई आई और ओ के बीच में हमें रिलेशनशिप बताती है। अब पहला क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछा जा सकता है वो ये पूछा जा सकता है कि ए का रिलेशन अगर ओ के साथ है, ठीक है, ए का रिलेशन अगर ओ के साथ है तो वो उसको क्या बोलेंगे, तो उसको क्या बोलेंगे, ए का रिलेशन ओ के साथ है तो उसको कॉन्ट्राडिक्टरी बोलेंगे।
Paper 1 Preparation के लिए complete course हम लेकर आए हैं स्टूडेंट्स, जिसका कमिंग मंडे से न्यू बैच स्टार्ट होने वाला है। इस बैच की सबसे खास बात यह है कि examination के डिफिकल्टी लेवल और अपडेटेड पेपर के पैटर्न के हिसाब से आपको यहाँ पर पढ़ाया जाएगा। डेली लाइव लेक्चर्स के साथ पेपर से पहले आपका पूरा सिलेबस कवर तो होगा ही, साथ ही आपको लाइव Mock Test भी हम प्रोवाइड करवाते हैं जिससे आपकी रिविजन भी बहुत अच्छे से हो जाएगी। एक और खास बात इस कोर्स की ये है कि अगर दिसंबर 24 examination के अलावा आपका टारगेट जून 2025 examination को qualify करना है तो आप आज से ही अपनी तैयारी हमारे साथ शुरू कर दीजिए, क्योंकि 1 ईयर की वैलिडिटी के साथ ये कोर्स हम आपको देते हैं। फ्री वीडियोस और Mock Test के लिए आपको Global Online app जरूर डाउनलोड करना चाहिए। स्टोर सेक्शन पर जाकर सर्च बार में आप लिखिए कोर्स का नाम। जैसे ही आप कंटेंट पर जाते हो आप देखोगे Hindi English bilingual separate courses हैं, रिवीजन के लिए क्वेश्चन बैंक भी है जहां पर explanation भी आपको मिलेगी, साथ ही लाइव लेक्चर्स भी हम प्रोवाइड करवाते हैं। इसके अलावा कोई भी डाउट्स अगर आपको हैं तो गिवन नंबर्स हैं, इन पर आप व्हाट्सएप के थ्रू आसानी से कॉन्टैक्ट कर लीजिए।
चीज है यहाँ पर मैं आपको ए ई आई ओ को डिटेल में पहले बता देती हूँ। अब ए है, ए का मतलब मैंने आपको बताया ऑल। ऑल वाली स्टेटमेंट्स कैसे होती हैं, ये होती हैं ऑल pens are books. अगर हम इस तरीके से बोलते हैं ऑल पेन्स आर बुक्स, इसका मतलब है we are talking about this statement. ठीक है, इसका एक और एग्जाम्पल लेते हैं, ऑल प्लैनेट्स आर ब्लू। तो ये क्या हो गया, ऑल है, इसका मतलब हम एक ही बात कर रहे हैं। वैसे ही ई मैंने आपको क्या बताया था, ई मैंने आपको बताया था नो। ठीक है, ई का मतलब होता है नो। सो इसमें हम कैसे लिखते हैं, इसमें हम लिखेंगे नो पेन्स आर पेंसिल्स। बस यहाँ पर नो है तो हमने बता दिया कि ये ई वाली स्टेटमेंट है। सिमिलरली अगर हम आई की बात करते हैं, आई का मतलब होता है सम, तो सम में क्या लिखा जाता है, इसमें हम लिख सकते हैं सम डॉग्स आर कैट्स, या फिर सेम एग्जाम्पल को अगर लेकर चलें तो हम ये लिख सकते हैं some pens are books. Okay, so ये होता है सम। और तीसरी और चौथी स्टेटमेंट है ओ। ओ का मतलब होता है सम नॉट. तो सम नॉट वाली स्टेटमेंट कैसे लिखते हैं, इसमें लिखते हैं some pens are not books. ठीक है, या फिर हम इसको ऐसे लिख सकते हैं some dogs are not cats. So not और सम, तो इसका मतलब है ओ है। जहां पर सिर्फ आपको सम दिखने को मिलेगा इसका मतलब है आई वाली स्टेटमेंट है। जहां पर नो होगा मतलब ई है, जहां पर ऑल होगा मतलब ए है। तो अगर आप लोगों ने इस चीज को आइडेंटिफाई कर लिया तो आगे आपको और भी ज्यादा आसानी हो जाती है। ठीक है, सो दो चीजें बताई, एक तो इनके बीच का रिलेशनशिप और दूसरा इनकी ये जो डेफिनेशंस है। इतना बिल्कुल क्लियर है? ओके, सो मैं यही उम्मीद कर रही हूँ कि आपको चीजें समझ आ रही हैं। तो एक बार इतने पे अगर क्लियर है तो मुझे कमेंट करके बता दीजिए, तब मैं आगे का कॉन्सेप्ट आप लोगों को तभी समझ आएगा। ठीक है, अगर इतना ही क्लियर नहीं है तो भी बता दीजिए, मैं एक और वीडियो लेकर आऊंगी जिसमें और इजी explanation देने की कोशिश करूंगी। ये एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जिसपे हम बाद में आएंगे, पहले मैं आप लोगों के जो है कॉन्सेप्ट को क्लियर कर देती हूँ। ओके, ठीक है, सो इसमें क्या हुआ, अब देखो हमने आपको बताया कि ए और ओ का रिलेशनशिप क्या होता है, ये होता है कॉन्ट्राडिक्टरी। इस चीज को अच्छे से सुन लीजिएगा, एक बार अच्छे से समझ जाओगे तो बार बार पढ़ने की जरूरत नहीं रहेगी। ए और ओ का रिलेशनशिप कॉन्ट्राडिक्टरी, वैसे ही ई और आई का, ई से आई का रिलेशनशिप भी क्या होता है, कॉन्ट्राडिक्टरी ही होता है। अब इसमें कॉन्ट्राडिक्टरी का क्या मतलब होता है, कॉन्ट्राडिक्टरी होते हैं एक दूसरे के ऑपोजिट, एक दूसरे से बिल्कुल उल्टे।
ठीक है, एक दूसरे के हमेशा उल्टा जो काम करेगा वो कॉन्ट्राडिक्टरी होगा। जैसे कि अगर हम मानकर चलते हैं कि ए वाली स्टेटमेंट अगर ट्रू है, हमने ऑल वाली स्टेटमेंट को, ऑल पेन्स आर बुक्स वाली स्टेटमेंट को अगर ट्रू मान लिया तो डेफिनेटली हमारा जो ओ होगा वो फॉल्स होगा, क्योंकि अगर ये ट्रू है तो इसका दूसरा फॉल्स ही होगा, उसका ऑपोजिट ही चलेगा। ठीक है, वहीं अगर ओ वाली स्टेटमेंट हमने कहा था कि ट्रू है तो ए हमेशा फॉल्स होगा, ये दोनों कभी भी एक साथ ट्रू नहीं हो सकते। सेम एग्जाम्पल जाता है, सेम रूल जाता है ई और आई के केस में। अगर ई ट्रू है तो आई, सॉरी ओ नहीं, यहाँ पर आई है, ठीक है, तो आई क्या होगा, फॉल्स होगा, और अगर ई हमारे पास फॉल्स है तो आई ट्रू होगा। ठीक है, सो कॉन्ट्राडिक्टरी, ये जो कॉर्नर से कॉर्नर मैच हो रहे हैं ये हमेशा एक दूसरे के ऑपोजिट ही काम करते हैं। ओके, कॉन्ट्राडिक्टरी के बाद अगला रिलेशनशिप आ जाता है, अगला रिलेशनशिप आता है कॉन्ट्ररी, देखते हैं पहले। ठीक है, सो ए से ई का रिलेशनशिप जो है वो है कॉन्ट्ररी। एग्जाम में ये आता है कि क्लासिकल स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन में कॉन्ट्ररी रिलेशनशिप किसके बीच में होते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि ऑल वाली स्टेटमेंट और नो वाली स्टेटमेंट के बीच में क्या होते हैं, कॉन्ट्ररी रिलेशनशिप हमेशा होते हैं। ठीक है, अब इसको याद रखने का एक तरीका भी मैं बताती हूँ, वो ये है कि देखो ई किसके जैसे दिखता है, ई किसके जैसे दिखता है, एफ के जैसे दिखता है। एफ का मतलब क्या होता है, इसका मतलब फॉल्स होता है। ठीक है, तो ए और ई का रिलेशनशिप ई है तो फॉल्स जैसा दिखेगा, तो इसको आप ऐसे याद रख सकते हो कि ए और ई दोनों क्या हो सकते हैं, दोनों फॉल्स हो सकते हैं एक साथ, false together but not true together. A और ई का रिलेशनशिप ये हो सकता है कि अगर ए ट्रू है, ठीक है, तो ई क्या होगा, ई हमेशा फिर फॉल्स होगा। ठीक है, दोनों क्योंकि एक साथ फॉल्स हो सकते हैं, अगर ए फॉल्स है तो ई फॉल्स हो सकता है, लेकिन अगर ए को पहले ट्रू मान लिया तो ई कभी भी ट्रू नहीं हो सकता। तो ए और ई के बीच में यही रिलेशन होता है कि फॉल्स हो सकते हैं एक साथ लेकिन कभी भी ट्रू नहीं हो सकते। तो इस रिलेशनशिप को क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है कॉन्ट्ररी रिलेशनशिप। ठीक है, कॉन्ट्ररी का उल्टा क्या हो गया, सब कॉन्ट्ररी। सब कॉन्ट्ररी क्या हो गया, इसका उल्टा हो गया आई और ओ, आई एंड ओ का रिलेशनशिप सब कॉन्ट्ररी है। अब देखो जैसे ये याद रखा था ना, ई किसके जैसे दिखता है, एफ के जैसे, मतलब फॉल्स। ए और ई फॉल्स हो सकते हैं, ट्रू नहीं हो सकते। सिमिलरली आई किसके जैसा दिखता है, टी के जैसा दिखता है, इसका मतलब सब कॉन्ट्ररी रिलेशनशिप क्या होते हैं कि they can both true together but can not be false together.
इस तरीके से ये चीजें होती है, कॉन्ट्ररी और सब कॉन्ट्ररी। ओके, ठीक है, कॉन्ट्ररी एंड सब कॉन्ट्ररी और सब कॉन्ट्राडिक्टरी, ये चीजें अभी तक हमने पढ़ ली। कोई कंफ्यूजन है तो आगे जाने से पहले इसी को रिपीट कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत इजी भी है, पहली बारी में मे बी आपको कंफ्यूजन थोड़ा सा हो सकता है। ठीक है, इसके बाद आते हैं सब ऑल्ट्रेशन पे। ये देखो ए और आई, ई और ओ दोनों में सब ऑल्ट्रेशन होता है। ए, आई, ई और ओ, इनमें रिलेशनशिप क्या होता है? Sub alteration. Hindi medium students के लिए भी चीजें सेम ही रहेंगी। ठीक है, तो सब ऑल्ट्रेशन क्या करता है, जब हम ए से आई की ओर जाते हैं, ठीक है, ए से आई की ओर जाते हैं तो इसमें क्या होता है, अगर ए हमारे पास ट्रू है तो आई को भी ट्रू मान लिया जाएगा। यानी कि जब हम डाउनवर्ड आते हैं, ऊपर से नीचे की ओर आते हैं सत्य को लेकर, अगर हमारे जो सीनियर ऑफिसर है, मान लीजिए इसको ऐसे याद रखिए, सीनियर ऑफिसर है वो बिल्कुल सत्य बातों को मानते हैं, झूठी बातों को नहीं मानते, तो उनके जो अंडर काम करने वाले जूनियर ऑफिसर्स हैं उनको भी सत्य मानना ही पड़ेगा। तो अगर ए ट्रू है, ऊपर वाला है ट्रू है, तो नीचे वाले को भी ट्रू होना ही पड़ेगा। तो ऐसे आप याद रख सकते हो कि ए से आई की ओर अगर हम जा रहे हैं तो हम उसको ट्रू साबित कर रहे हैं। उसका ऑपोजिट क्या होगा कि अगर हमारे पास आई जो है फॉल्स है तो हम ए को भी फॉल्स ही बना देंगे। नीचे से ऊपर की ओर झूठ जाता है, झूठ पहले छोटा होता है फिर बड़ा हो जाता है, तो वही है यहाँ पर आई से ए की ओर जाएंगे तो वो फॉल्स स्टेटमेंट को क्रिएट कर देगा। ये हो गया किसके केस में, ए और आई के केस में। ठीक है, अब बढ़ते हैं ई एंड ओ के केस में, तो ये भी सब ऑल्ट्रेशन ही है, तो ये कौन से रूल को फॉलो करेगा, सेम रूल को। ऊपर से नीचे ट्रू आ रहा था तो ई भी अगर ट्रू है तो वो सीधी सी बात है कि वो ओ को भी ट्रू ही कर देगा। लेकिन अगर ओ हमारे पास, ओ अगर हमारे पास फॉल्स है तो वो ई को भी फॉल्स कर देगा। ये चीज अभी तक साबित कहीं पर भी नहीं की गई है, तो इसमें ये हमेशा डाउटफुल कंडीशन होती है। ओ से ई की ओर जब जाएंगे तो वो स्टेटमेंट को फॉल्स कर देगा, ये हमेशा डाउटफुल कंडीशन ही होती है। तो ऐसे आपने इन चीजों को याद रखना है। ठीक है, so classical square of opposition में यही चार चीजें आती हैं। पहले तो ए ई आई ओ का कॉन्सेप्ट, उसके बाद contrary, sub contrary, contradictory, sub alteration क्या होते हैं, कैसे रिलेशनशिप होते हैं। आपसे एग्जाम में ये पूछा जाएगा कि all Dogs are not rats, और दूसरी स्टेटमेंट दी होगी ऑल डॉग्स आर रैट्स। तो आपको बताना है इनके बीच में क्या रिलेशनशिप है। तो इनके बीच का रिलेशनशिप ढूँढने के लिए क्या करेंगे, पहले स्टेटमेंट में देखेंगे ये वाली स्टेटमेंट कौन सी है, ए वाली स्टेटमेंट है। ये वाली कौन सी है, ऑल और नॉट. ऑल नहीं होता, ये सम होगा, ठीक है। ऑल नॉट वाली स्टेटमेंट कभी भी नहीं होती, सम नॉट वाली होगी, ठीक है। तो ये हो गया ओ। तो आपको पता चल गया एक स्टेटमेंट ओ है, दूसरी स्टेटमेंट ए है। तो ओ और ए के बीच में क्या रिलेशनशिप हो सकता है, कॉन्ट्राडिक्टरी हो सकता है। तो ऐसी स्टेटमेंट से ए और ओ फाइंड कर लिया और देख लिया क्या रिलेशनशिप है, करेक्ट आंसर मिल जाएगा। ओके, यहाँ पर क्वेश्चन देखते हैं, all the students clear their examination, मतलब ए वाली स्टेटमेंट। फ्यू, फ्यू का मतलब क्या होता है, सम होता है, ठीक है। फ्यू मतलब कुछ, सम का मतलब भी कुछ है। तो few students did not clear their examination, मतलब some students did not clear their examination, तो वो आ गया ओ का आंसर, ठीक है। तो ए और ओ का सेम रिलेशनशिप जो भी मैंने एग्जांपल दिया, करेक्ट आंसर है कॉन्ट्राडिक्टरीज, विरोधाभास। ओके, अगला क्वेश्चन है, in which of the following propositions both can be true simultaneously but cannot be false simultaneously। दो ऐसी स्टेटमेंट्स कि दोनों एक साथ ट्रू हो सकती हैं, लेकिन दोनों स्टेटमेंट्स में अगर एक भी फॉल्स हो गई तो दूसरी को हम फॉल्स नहीं मान सकते, उसको ट्रू ही मानना पड़ेगा। कि दो ऐसी स्टेटमेंट्स जो कि एक साथ ट्रू हो सकती हैं लेकिन एक साथ कभी भी झूठी नहीं हो सकती, क्या कौन सी होती है, वो होती है सब कॉन्ट्रारी स्टेटमेंट्स। सब कॉन्ट्रारी होती है ना, आई है क्योंकि यहाँ पर आई किसके जैसा दिखता है, टी के जैसा दिखता है, तो they can be true together but can not be false together. और ई में क्या होता है, ई एफ जैसा दिखता है, they can be false together but can not be true together. So सबसे पहले हम देखते हैं मूड्स और फिगर्स लॉजिकल रीजनिंग में होते क्या हैं। सो, अभी तक लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने क्लासिकल स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन में पढ़ा था, चार टर्म्स होती हैं A E I O. So mode जो होता है इसको फाइंड आउट करना बहुत आसान होता है। जितने भी हमारे पास चार प्रोपोजिशंस होते हैं इन्हीं से हम डायरेक्टली गिवन क्वेश्चन का मूड फाइंड आउट कर सकते हैं। इसके बाद फिगर्स क्या होते हैं, it depends on the arrangement of middle term in the proposition. So first lecture में हम लोगों ने पढ़ा था कि कुछ इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं, जैसे कि पहली चीज होती है हमारे पास मिडल टर्म, दूसरी होती है मेजर टर्म और तीसरी होती है माइनर टर्म। ठीक है, एग्जाम्पल के साथ आपको फिर बताती हूँ। जैसे मान लीजिए एक क्वेश्चन में दिया गया है ऑल बुक्स आर रेड, अगला दिया गया है all red are pencils. So इसका कंक्लूजन क्या हो जाएगा, All books are pencils. ठीक है, मान लीजिए ये क्वेश्चन आप लोगों के सामने दिया हुआ है, आपको सबसे पहले तो पता होना चाहिए कि इसका मूड कैसे फाइंड आउट करना है। सो मूड के लिए मैंने आपको बताया ए ई आई ओ वाला कॉन्सेप्ट हमें रिवाइज करना है, वो मैंने कल भी बताया था कि ऑल होगा मतलब ए है, फिर से ऑल है मतलब ए है, यहाँ पर भी ऑल है मतलब ए है, तो इसका मूड क्या हो गया, ए ए ए। इतना आसान है मूड को, मूड को फाइंड आउट करना। हो गए दो नंबर पक्के। ठीक है, अब बात आती है फिगर की। तो फिगर की स्टेटमेंट में मैंने आपको क्या बताया कि फिगर हमेशा मिडल टर्म पर फोकस करता है, और मिडल टर्म मैंने आपको क्या बताई थी, मिडल टर्म एक ऐसी टर्म होती है जो कि स्टेटमेंट वन और स्टेटमेंट टू में कॉमन होती है और कंक्लूजन में वो आपको देखने को नहीं मिलती है। तो कॉमन क्या है, कॉमन है यहाँ पर रेड, और कंक्लूजन में आपको रेड देखने को नहीं मिलेगा, इसका मतलब रेड क्या है, रेड यहाँ पर मिडल टर्म है। क्लियर है इतनी चीजें? बहुत इजी टॉपिक है ये, तभी मैं कह रही हूँ आसानी से स्कोर कर सकते हो। अब देखो, अभी तक जो हम लोग लॉजिकल रीजनिंग पढ़ रहे हैं ना, उसमें मिडल टर्म और ये सब चीजें हम यूज कर रहे हैं। बाद में जो इंडियन लॉजिक वाला पार्ट आएगा, इसी में आपको पता है दूसरा पार्ट इंडियन लॉजिक का है, मिडल टर्म को फिर हम संस्कृत नाम देंगे, मिडल टर्म को हिंदी में क्या बोलते हैं ये पूछा जाएगा। चीजें सेम रहेंगी, mood, figure, all, A E I O वाला कॉन्सेप्ट सब कुछ सेम रहेगा, बस लैंग्वेज अभी हम इंग्लिश यूज कर रहे हैं। इंडियन लॉजिक में इंडियन लैंग्वेज यानी कि संस्कृत में इन टर्म्स को यूज किया जाता है। ओके, सो मैंने बताया था कि फिगर क्या करता है, it depends on the arrangement of middle term in the proposition, कि मिडल टर्म को कैसे अरेंज किया जाता है ये हमें फिगर बताता है। The figure of syllogism is based on the arrangement of subject and predicate and the middle term और the common term. तो सब्जेक्ट और प्रेडिकेट क्या होता है ये हमने देखा था। ऑल बुक्स आर पेन्स, इसमें जो पहली स्टेटमेंट होगी उसको सब्जेक्ट कहा जाएगा और दूसरी स्टेटमेंट को प्रेडिकेट कहा जाएगा। पहली सब्जेक्ट मतलब विषय और प्रेडिकेट मतलब विधेय। ओके, सो इस तरीके से चीजें होती हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखो यहाँ पर सब्जेक्ट, इसमें मूड और फिगर को फाइंड आउट करने से पहले एक और चीज आपको पता होनी चाहिए, वो है ए ई आई ओ की क्वांटिटी और क्वालिटी। क्वांटिटी क्या होता है? क्वांटिटी होता है नंबर, कितने नंबर है। अब मैं पूछूंगी आपसे कि कितनी क्वांटिटी में आपके पास बुक्स हैं, तो आप मुझे नंबर बताओगे कि दस क्वांटिटी है। क्वालिटी होता है कि क्या है, क्वालिटी क्या है। क्वालिटी तो सबको पता ही है। मैं बोलूंगी अगर मेरे पास दस नहीं, मेरे पास सिर्फ एक बुक है लेकिन बेस्ट क्वालिटी की है, वो क्वालिटी होता है। अब किसी पर्सन के पास दस शूज के पेयर हैं, तो उनके पास वो क्वांटिटी ज्यादा है, ठीक है, सस्ते सस्ते दो सौ दो सौ रुपए के दस जोड़ी जूते हैं। और क्वालिटी क्या होगा कि मेरे पास दो हजार का सिर्फ एक ही जूता है, लेकिन वो बेस्ट क्वालिटी का है, वो हर जगह मैं पहन सकती हूँ। ओके, वैसे ही ए ई आई ओ के कॉन्सेप्ट में क्वालिटी और क्वांटिटी एक बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। सो एक सेकेंड इसको बताने के लिए, ओके, सो देखो मैंने आपको क्या बताया था, इनका सीक्वेंस भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सो ए ई आई ओ हमेशा ऐसे ही लिखना है। ओके, अब इसको याद रखने का एक स्मार्ट ट्रिक बताती हूँ जो कि आपको कोई और कभी भी नहीं बताएगा। ऑल का मतलब सब कुछ। मेरे पास दस किताबें थी, मैंने दस पढ़ ली, मतलब ऑल। मेरे पास दस किताबें थी जिसमें से मैंने एक भी नहीं पढ़ी, मतलब नो। या तो हंड्रेड, या तो हंड्रेड परसेंट काम होगा या तो बिल्कुल भी नहीं होगा। तो इसको बोला जाता है यूनिवर्सल, यूनिवर्सल और नो भी यूनिवर्सल, ठीक है। सम और सम नॉट, ये है ऑल, ये है नो, ठीक है। तो ये हो गया, या तो सब कुछ होगा या तो कुछ भी नहीं होगा। जैसे कि ऑल पेन्स आर पेंसिल्स, या तो सारे ही पेन पेंसिल होंगे या तो नो पेन्स आर पेंसिल्स, या तो कोई भी पेन पेंसिल नहीं होगा। या तो हम सबको सेलेक्ट करेंगे या तो किसी को भी नहीं करेंगे। ऑल स्टूडेंट्स आर सेलेक्टेड और दूसरा ऑप्शन है नो स्टूडेंट इज सेलेक्टेड, या तो सब सेलेक्ट हो गए या एक भी नहीं हुआ। तो ये यूनिवर्सल स्टेटमेंट्स होती हैं, ठीक है, क्लियर है इतना। इसी के साथ फिर दूसरी चीज आती है हमारे पास पर्टिकुलर। पर्टिकुलर का मतलब क्या होता है? सम, कि कुछ कुछ, few. Some students are selected और some students are not selected. दो चीजें हैं, सम नॉट और सम, यानी कि सौ में से कुछ को किया कुछ को नहीं किया। तो ये क्या होते हैं? ये होते हैं पर्टिकुलर स्टेटमेंट। हो गया याद? तो देखो ए क्या है, ए की क्वांटिटी कितने सेलेक्ट किए, क्वांटिटी मैंने बताया नंबर के साथ काम करता है। ए में हमने सबको सेलेक्ट कर दिया तो यूनिवर्सल, ई में हमने सबको रिजेक्ट कर दिया तो भी यूनिवर्सल, क्योंकि सबको रिजेक्ट किया था। वैसे ही आई में हमने किसी किसी को सेलेक्ट किया तो पर्टिकुलर, ओ में भी किसी किसी को सेलेक्ट नहीं किया तो भी पर्टिकुलर। ओके, सो ये बात आ गई क्वांटिटी की। अब आगे क्वेश्चन में आपसे क्वालिटी पूछा जाता है, ठीक है। सो क्वालिटी क्या होता है? आप देखो ये वाली स्टेटमेंट ऑल क्या कर रही है, सबको सेलेक्ट कर रही है। देखो इसमें कंफ्यूज नहीं करती हूँ आपको, डायरेक्ट मैं ट्रिक पर जाती हूँ। देखो इस वाली स्टेटमेंट में नो है और ओ का मतलब भी होता है सम नॉट, है ना। तो ये दो क्या है, ये दो नेगेटिव स्टेटमेंट्स हैं, तो इसको क्या बोलेंगे, ये भी नेगेटिव है और ओ वाली स्टेटमेंट भी नेगेटिव है। बाकी की क्या है, पॉजिटिव है, क्योंकि इसमें नो शब्द का प्रयोग नहीं होता है, तो उसको अफर्मेटिव कहेंगे। Affirmative, negative, affirmative, negative. Okay, example के साथ सिंपल वे में मैंने सब कुछ क्लियर कर दिया। अब इस टेबल को फिर से देखिए, जो मैंने समझाया उसको रिलेट कीजिए, टेबल को देखिए। एग्जाम में पूछा जाता है कि आई की क्वालिटी क्या है, तो आपको पता होना चाहिए कि आई की क्वालिटी अफर्मेटिव है। ओके, तो आई क्या है ये भी पूछा जा सकता है कि ई क्या है, तो ई है universal negative. Okay, I hope students clear हो गई है चीजें। अगर समझ आ रहा है कमेंट करके जरूर बताइए, व्हाट्सएप ग्रुप में रिप्लाई मुझे जरूर कीजिए ताकि मैं इसी तरीके की सीरीज आपके लिए कंटिन्यू रखूं। ठीक है, आप लोगों का अगर कमेंट में एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स होगा तभी ये सीरीज कंटिन्यू होगी, अदरवाइज नहीं होगी। ओके, चलिए तो फिर अब बढ़ते हैं आगे, मूड की और डेफिनेशंस पर नहीं जाएंगे। ठीक है, आपका बिल्कुल समय बर्बाद नहीं करूंगी। मूड्स में हम क्या देखते हैं, देखो फिर एक सेकेंड आप लोगों को रुकना होगा। ओके, सो देखो यहाँ पर डायरेक्टली एग्जाम्पल्स के साथ काम करके आपको बताती हूँ। ऑल, ठीक है, इसको ऐसे रखिए, ऑल बुक्स आर लैपटॉप्स। दूसरी स्टेटमेंट अगर बोलती है all laptops are pencils, so conclusion क्या बोलता है, ऑल पेंसिल्स आर बुक्स। तो इसमें क्या है, ए ए ए, तो इसका मूड क्या हो गया, A A A. Okay, mood find out कर लिया। इसके बाद अब दूसरे एग्जाम्पल पर आते हैं, दूसरे एग्जाम्पल पर आते हैं। लेट से यहाँ पर लिखा है some books are, some books are pencils, some pencils are not red. So इसका कंक्लूजन क्या हो जाएगा, so So no book is read, ये रैंडम एग्जाम्पल मैं ले रही हूँ। तो इसमें आपको क्या करना है, सम का मतलब आई, सम नॉट का मतलब ओ और नो का मतलब ई। तो ये इसका मूड क्या हो गया, आई ओ ई। इतनी सी बात है। इस क्वेश्चन में बच्चे गलती कहाँ करते हैं, गलती यहाँ पर हो जाती है कि जल्दी जल्दी में आप सम देख रहे हो, ठीक है आई लिख दिया, यहाँ पर भी सम देख रहे हो आई लिख दोगे, नॉट पर ध्यान नहीं दोगे, या कई बार डिड नॉट होता है लिखा हुआ, मतलब नेगेटिव टर्म है तो ओ ही होगा। ओके, सो इस तरीके से आई ओ ई इसका फिगर आ गया, मूड आ गया, ठीक है। अब देखो यहाँ पर एक और चीज होती है, अगर आपकी स्टेटमेंट में ए ए ए है, जैसे पहला एग्जाम्पल मैंने आपको बताया था, इसका मूड क्या आ रहा था, ए ए ए आ रहा था। अगर ए ए ए है तो वो फर्स्ट फिगर में होगा, ई ए ई अगर आएगा तो भी वो फर्स्ट फिगर है, A I I first figure, E I O भी फर्स्ट फिगर, ठीक है। सो इस चार्ट को आपको याद ही रखना पड़ेगा। पहले स्टेटमेंट दी होगी, स्टेटमेंट में पहले स्टेप में आप लोग मूड को फाइंड आउट करोगे। मूड फाइंड आउट करने का नेक्स्ट स्टेप है कि आप लोगों को उसका फिगर फाइंड आउट करना है। सो फिगर फाइंड आउट करने के लिए ये वाला टेबल आपको मदद करता है। ओके, सो फर्स्ट फिगर में ये हो सकता है M makes a sort of vertical right hand like this, इसको इग्नोर कर सकते हो, ठीक है। बस आपको ये टेबल याद रखना है, बहुत ईजी है, तो चीजें क्लियर हो जाएंगी। कुछ पॉइंट्स हैं जैसे if both the premises are positive, यानी कि आपको पता है ना, जैसे ये तीन टर्म्स हैं ए ए ए, इनमें से दो क्या होती हैं, दो प्रीमाइसेस होते हैं, तीसरा क्या होता है, कंक्लूजन होता है, ठीक है। तो ये पता होना चाहिए। अगर शुरू के दो प्रीमाइसेस पॉजिटिव है, ए या आई है, और कंक्लूजन भी पॉजिटिव है, तो क्या होगा, ये फर्स्ट फिगर होगा। देखो पॉजिटिव है और कंक्लूजन भी पॉजिटिव है तो फर्स्ट फिगर होगा। तो इस तरीके से बस इसको याद रख लीजिए, बाकी इसमें कुछ भी कंफ्यूजन नहीं है। सो एनालॉजी के इंट्रोडक्शन से शुरू करते हैं। Analogy is a visual representation of how two things are comparable. इसको सादृश्य भी कहा जाता है। ये एक ऐसी चीज होती है जिसमें हमें दो चीजों के बारे में तुलना करके दिखाई जाती है। सिंपल सी लैंग्वेज में बात करते हैं। एनालॉजी का मतलब ही होता है कंपैरिजन, की दो चीजों को कंपेयर करेंगे और फिर कंपेयर करने के बाद उनके बीच में रिलेशनशिप हम लोगों को फाइंड आउट करना है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के साथ आपको एक क्लियर आइडिया हो जाएगा। तब तक डेफिनेशंस देखिए, एग्जाम में कई बार पूछी जाती हैं।
The purpose of an analogy is not only to exhibit but also to explain. तो ये सिर्फ वहां पर किसी चीज को प्रदर्शित नहीं करता बल्कि एक्सप्लेन भी करता है उनके बीच का relationship. Its goal is to compare and contrast two ideas और objects in order to explain them. तो इसका लक्ष्य मेनली क्या होता है कि दो विचारों और वस्तुओं की व्याख्या करने के लिए उनकी तुलना करना और फिर उनको एक्सप्लेन करना, उनका जो कंपैरिजन होता है उसको एक्सप्लेन भी यहाँ पर किया जाता है। सिंपल सी डेफिनेशन है जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से मैं लेकर आई हूँ। An analogy is a comparison of two objects that are primarily dissimilar yet share some characteristics. अब देखो दो चीजों के बीच में कंपैरिजन यहाँ पर किया जा रहा है एंड उस कंपैरिजन में ये भी बोला गया है कि वो चीजें आपस में एक दूसरे से अलग होंगी, लेकिन उनकी जो कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, उनकी जो कुछ प्रॉपर्टीज हैं वो आपस में मिलती होंगी। उन प्रॉपर्टीज को फाइंड आउट करके आपको बाकी की दो चीजों के बीच में रिलेशनशिप देखना है। पहले एक एग्जाम्पल लेते हैं, उसके बाद फिर इस कंपैरिजन पर आते हैं। ओके, जैसे मान लीजिए एक एग्जाम्पल है बुक्स इज टू राइटर, ठीक है। तो इस इन दोनों के बीच में क्या रिलेशनशिप है? बुक कौन लिखता है? राइटर लिखते हैं, है ना। बुक्स कौन लिखते हैं? राइटर लिखते हैं। या फिर हम ये बोल सकते हैं कि बुक्स बनाने वाला राइटर होता है, बुक्स लिखने वाला राइटर होता है। अगर राइटर ही ना हो तो बुक्स ही नहीं होंगी, है ना। वैसे ही ये हो सकता है कि नोटबुक कौन बनाता है? नोटबुक में ज्यादातर स्टूडेंट्स लिखते हैं। तो देखो ये चीजें आपस में रिलेट नहीं करती, बट रिलेशनशिप तो कहीं है ना। बुक्स के अंदर राइटर लिखते हैं, वैसे ही नोटबुक्स के अंदर स्टूडेंट्स लिखते हैं। तो ये होती है एनालॉजी। एक रिलेशनशिप आपको गिवन होगा, उसी से मिलता जुलता दूसरा रिलेशनशिप आपको फाइंड आउट करना है। अभी भी कंफ्यूजन है तो कोई बात नहीं, ठीक है, कोई बात नहीं, आगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, तब तक पहले इंट्रोडक्शन पर ध्यान दीजिए। सो, इसके कुछ टाइप्स होते हैं, जैसे कि पहला है सिनोनिम। सिनोनिम का मतलब क्या होता है? सेम मीनिंग वाली चीजें। The word convey a similar meaning. जैसे ग्लैड, ग्लैड को हैप्पी बोला जाता है, प्रिटी को गॉर्जियस बोला जाता है, वेरी को एक्सट्रीम बोला जाता है, लेस को लिटिल बोला जाता है। तो इस तरीके से भी रिलेशनशिप हो सकता है। ऑपोजिट क्या होता है? जैसे स्माइल का ऑपोजिट फ्रॉन है, हंस मुस्कुराने का ऑपोजिट गुस्सा करना है, प्रिटी का ऑपोजिट अगली है, तो ये भी इसमें आते हैं। ऑपोजिट एनालॉजी होती है ये, ठीक है। पार्ट टू होल एनालॉजी, जैसे सीड है, सीड से प्लांट बनता है, रिलेशन तो है ना इनके बीच में। व्हील है, व्हील से आपको बाइसिकल देखने को मिलती है, व्हील बाइसिकल में व्हील होता है, ठीक है। डॉग का पंजा होता है, dog is to paw. Face में नाक होता है, face is to nose. Battery कहाँ पर पड़ती है? रिमोट में पड़ती है। तो इस तरीके से कुछ रिलेशनशिप होते हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं।
अब यहाँ पर स्टूडेंट्स का सवाल ये भी होता है कि क्या इसमें सिर्फ टेक्स्ट यूज होता है, क्या इसमें सिर्फ वर्ड्स यूज होते हैं? तो इसके लिए तो हम लोगों को हर एक वर्ड का मीनिंग भी जरूरी है जानना। तो मैं आपको बता देती हूँ कि एनालॉजी में सिर्फ वर्ड्स और टेक्स्ट यूज नहीं होता, इसमें हम लोग नंबर्स को भी यूज करते हैं। ठीक है, मान लीजिए एक एनालॉजी है आपके पास, सिंपल से एग्जांपल ले रही हूँ, टू इज टू टेन, ठीक है, और दूसरा आप लोगों को फाइंड आउट करना है फाइव इज टू वन। अब इस क्वेश्चन में क्या है, आप लोगों के पास ये वाला रिलेशनशिप देखो, ये जो डबल कोलन्स है ना, इससे पहले जो होता है ये रिलेशनशिप गिवन होता है, इसके बाद वाला हमें ढूंढना होता है। अब ढूंढने के लिए क्या करते हैं, पुराने वाले लॉजिक को ही यहाँ पर लगाते हैं। अब आपको देखना है सबसे पहले यहाँ पर कि दो और दस के बीच में क्या रिलेशनशिप है। सो दो और दस के बीच में क्या रिलेशनशिप है, दो को अगर हम पांच से मल्टीप्लाई कर देंगे तो दस आ जाएगा। सेम यहाँ पर जो मिसिंग नंबर है इसको फाइंड आउट करने के लिए हमें क्या करना है, इस नंबर को पांच से मल्टीप्लाई करना है तो वो आंसर आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, इस तरीके से। ठीक है, इसका एक और एग्जाम्पल बताती हूँ। टेन, सॉरी, इसको आप ऐसे लिख सकते हो टेन इज टू फोर्टीन, और सिमिलरली आपको यहाँ पर रिलेशनशिप फाइंड आउट करना है वन ट्वेंटी इज टू वन। अब देखो दस और फोर्टीन में क्या रिलेशनशिप है, दस के बाद चार को ऐड करोगे तो फोर्टीन आ जाएगा, है ना। सेम रिलेशनशिप हम लोगों को देखना है कि वन ट्वेंटी के बाद फोर ऐड करेंगे तो वन ट्वेंटी फोर आ जाएगा। सो यही करेक्ट आंसर होगा। और भी लॉजिक होते हैं, ये सिंपलेस्ट सिंपलेस्ट चीजें मैं बता रही हूँ आप लोगों को, ठीक है। एग्जाम में तो इससे थोड़े से डिफिकल्ट लेवल के क्वेश्चंस आते हैं, वो अभी हम आगे देखेंगे। सो देखो ये क्वेश्चन गिवन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही है। There is a certain relationship in the given word pair. Which of the following pairs given in the options have the same relationship as the following pair of the words? यानी कि दिए गए शब्द युग्म में एक निश्चित संबंध है, विकल्पों में दिए गए शब्द युग्मों में से किसमें वही संबंध है जो निम्नलिखित शब्द युग्म में दिया गया है। सो देखो, वैल्यूएबल, वर्थलेस, बहुमूल्य चीज क्या होती है, मूल्यहीन होती है। जिस चीज की हमें वैल्यू होती है वो हमारे लिए बहुत ज्यादा मूल्यहीन होती है। अब जैसे मैं बोलती हूँ कि मेरे लिए मेरी फैमिली एक वैल्यूएबल चीज है, तो उसका मूल्य हम नहीं लगा सकते, वो वर्थलेस है, ठीक है। वैसे ही नोवाइस एक्सपर्ट, नौ सीखिया जो है वो विशेषज्ञ से रिलेट करता है। ओके, नॉलेज के लेवल पर अगर देखें तो ये करेक्ट आंसर है। ये देखो नंबर्स का यहाँ पर दिया हुआ है, सेलेक्ट द ऑप्शन।
Select the option that is related to third number. इसको पढ़िए फटाफट से। Select the option that is related to third number in the same way as second number is related to the first. Okay, so ये पूछा है, देखो एग्जाम में बहुत इजी है। 59 is to 90, sorry 52 is to 91, so 72 किसके साथ रिलेट होगा? ओके, सो ये क्वेश्चन पहले भी आ चुका है एग्जाम में, दो से तीन बार सेम क्वेश्चन को पूछा गया है। uh, चलो उस पे जाने से पहले, जैसे आप लोगों को लग रहा है ना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के explanation में डाउट है, सो देखो क्या होता है, वैल्यूएबल वर्थलेस, ये क्या है, ये दोनों एक दूसरे के एंटोनिम्स है। सिनोनिम्स क्या होता है, सेम मीनिंग, एंटोनिम्स होता है ऑपोजिट मीनिंग, ठीक है। वैसे ही नो नोविस है, ये क्या होता है, नौ सीखिया, जिसको कुछ भी नॉलेज नहीं है, और एक्सपर्ट इसका ऑपोजिट है, जिसको पूरा नॉलेज है, ठीक है। सो इस तरीके से हमने इसका करेक्ट आंसर आइडेंटिफाई किया था। अगला अगर देखते हैं, सो 52 और 91 के बीच में रिलेशनशिप आपको पहले फाइंड आउट करना है। देखो मैंने कहा था ना इतने इजी नहीं आते, थोड़े कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस आते हैं। सो इसमें आप क्या करोगे, कॉमन देखोगे क्या है, 13 दोनों में कॉमन है, 52 और पहले इसका रिलेशनशिप फाइंड आउट करो, उसके बाद आगे वाला आसान हो जाता है। 52 और 91 में कॉमन क्या है, 13 है। क्या क्या कॉमन है, 13 को 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 54 आ जाएगा, और 13 को 7 से मल्टीप्लाई करेंगे अगर तो 91 आ जाएगा, ठीक है। सेम रिलेशनशिप हमें फाइंड आउट करने के, सेम पैटर्न हमें यूज करना है मिसिंग नंबर को ढूंढने के लिए। तो 72, 72 क्या है, किसको 4 से मल्टीप्लाई करेंगे कि 72 आ जाएगा, 18 को, 18 into four is equals to 72। Similarly अगर हम करते हैं 18 इंटू 7, क्योंकि यहाँ पे पहले 13 इंटू 4 था, फिर 13 इंटू 7 किया, सो यहाँ पर अगर 18 इंटू 4 आ रहा है तो डेफिनेटली यहाँ पर 18 इंटू 7 आएगा। So 18 into 7 is 126। So correct answer here is option number 4, 126। Okay, next देखिए यहाँ पर क्वेश्चन है, odometer is to mileage as compass is to what. Odometer जो होता है वो माइलेज को चेक करने के लिए यूज होने वाला एक इंस्ट्रूमेंट है, जैसे सेंटीमीटर से हम लेंथ नापते हैं, है ना। आ, हमने किलोबाइट मेगाबाइट पढ़ा है आईसीटी में, उससे हम क्या मापते हैं, मेमोरी का साइज मापते हैं। वैसे ही ऑडोमीटर से माइलेज मापी जाती है, वैसे ही कंपास से क्या मापा जाता है, कंपास से क्या मापा जाता है, इससे डायरेक्शन मापी जाती है। कंपास होता है ना, वो डायरेक्शन बताता है, नॉर्थ ईस्ट साउथ जो भी है, ठीक है। तो इस तरीके से करेक्ट आंसर है। ये वैसे तो होमवर्क क्वेश्चन था, बट चलिए मैंने बता दिया।
ये क्वेश्चन होमवर्क है हमेशा की तरह, इसका आंसर मुझे कमेंट करके बताइएगा। कोई कंफ्यूजन होगा तो भी बताइएगा, मैं आप लोगों का रिप्लाई कमेंट में ही करूंगी, ठीक है। अब देखो, पैसा is to rupee, kilometre is to what, बहुत आसान क्वेश्चन है, ठीक है। अब ऑप्शन में ना वन टू थ्री फोर मत लिखना, पूरा लिखना, मीटर, हेक्टोमीटर, यूनिटल, डेसीमीटर जो भी है, डेकामीटर, क्विंटल, हेक्टोमीटर, मीटर जो भी है वो आंसर लिखना, डायरेक्ट ऑप्शंस मत लिखना, ठीक है। सो ये आई होप स्टूडेंट्स आंसर जल्दी से आप लोगों ने अभी तक कर भी दिया होगा। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं इंडियन लॉजिक होता क्या है। सो इसमें इंडियन फिलोसॉफिकल स्कूल्स की हम सबसे पहले बात करते हैं। अब देखो, जैसे इंडियन लॉजिक है, लॉजिक का मतलब होता है तर्क, है ना। सो लॉजिक का मतलब होता है तर्क। लॉजिक क्या होता है, ये एक अध्ययन होता है। अब मानव, कोई भी इंसान अगर किसी दूसरे पर्सन के साथ बात कर रहे हैं, कोई लॉजिकल सी बात कर लेते हैं, तो उसके पॉइंट को माना जाता है कि वो बिल्कुल प्रूव्ड पॉइंट है, वो बिल्कुल वैलिड पॉइंट है। सो, वैसे ही इंडियन लॉजिक में हमारे भारतीय शास्त्रों में जो कहा गया है, हमारे वेदों पुराणों में जो कहा गया है, उन चीजों पर हम विश्वास करते हैं। यही सब चीजें हम पढ़ने वाले हैं। बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है। ओके, सो देखो, दो प्रकार के लोग होते हैं हमारे इंडियन फिलोसफी के हिसाब से। एक लोग वो होते हैं जो नास्तिक कहलाते हैं। एक चीज और बताना चाहती हूँ कि हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए इस चैप्टर में सेम चीजें रहेंगी, ठीक है। एक लोग होते हैं जो नास्तिक होते हैं, दूसरे होते हैं जो आस्तिक होते हैं। नास्तिक एन है मतलब नो, नो का यहाँ पर क्या मतलब है, वो लोग जो कि हमारे वेद, हमारे जो पुराण है, हमारे जो भगवान यानी कि गॉड है, उन पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं करते हैं, उन लोगों को नास्तिक कहा जाता है। और आस्तिक लोग कौन होते हैं, ये वो लोग होते हैं जो कि वेद, पुराण, भगवान, इन सब चीजों में जो हमारी धार्मिक किताबें हैं, गीता है और भी सारी किताबें हैं, उन सब पर विश्वास करते हैं। आस्तिक लोग वो होते हैं जो कहते हैं कि जो हमारी वेदों और पुराणों में बातें लिखी गई हैं वो बिल्कुल वैलिड हैं, वो बिल्कुल सत्य होती हैं, वो पूरे एनालिसिस के आधार पर ही बनाई गई हैं। ओके, नास्तिक की कैटेगरी में जैन धर्म आता है, बुद्ध धर्म आता है और चार्वाक धर्म आता है। और जो हम हिंदू धर्म के लोग हैं, जिसको कि अभी हिंदुइज्म, हिंदुइज्म आप लोगों ने सुना होगा, जो हम हिंदू धर्म के लोग हैं, जिसको कि अभी सनातन धर्म के नाम से जाना जाता है, है ना। तो हम जो सनातनी हैं, जो सनातन सनातन धर्म से जुड़े हुए लोग हैं, हम सब आस्तिक होते हैं, जो मानते हैं कि वेदों पुराणों में कही गई बातें, जो श्लोक होते हैं, गीता में जो बातें कही गई हैं, वो रियल लाइफ में भी एक्चुअल में काम करती हैं, है ना। तो ये चीजें होती हैं। अब देखो, आस्तिक को भी दो हिस्सों में बांटा गया है। पहला है स्कूल बेस्ड ऑन वेदास, यानी कि जो वेद पुराण है उनके आधार पर स्कूल, और दूसरा है वेदांता, या जिसको जनना भी कहा जाता है।
वेद के अंदर आ जाते हैं सांख्य, योग, न्याय और विशेषिका, और एक आ जाता है मीमांसा। इनको हम अभी डिटेल में कवर करेंगे। ओके, उससे पहले इंडियन लॉजिक जो है उसको तीन हिस्सों में बांटा गया है, ये आपको पता होना चाहिए। वो तीन हिस्से कौन-कौन से हैं नोट कीजिएगा। पहला हिस्सा है एंशिएंट इंडियन लॉजिक, प्राचीन भारतीय तर्कशास्त्र। दूसरा है मेडिएवल यानी कि मध्यकालीन, और तीसरा है मॉडर्न यानी कि जो आजकल लेटेस्ट चल रहा है। ओके, सो इसमें जैसे मैंने आप लोगों को बताया नास्तिक और आस्तिक होते हैं, फिलहाल वही याद रखिए जो वेद और पुराणों में विश्वास करते हैं, जो नहीं करते हैं। Okay, so ancient Indian school जो है ये कब से कब तक थे? ये 650 बीसी से लेकर के 100 डीसी तक चले थे, एडी तक चले थे सॉरी। ठीक है, ये 650 ईसा पूर्व से लेकर के 100 ईस्वी तक का जो पीरियड था इंडियन लॉजिक में वो एंशिएंट इंडियन स्कूल था। एंशिएंट इंडियन स्कूल में दो चीजें होती थी, ठीक है, इसमें दो चीजें होती थी। इसमें नॉलेज जो होता था, नॉलेज का मतलब क्या होता है? ज्ञान होता है ना। नॉलेज को दो प्रकार से माना जाता था, कहा जाता था कि एक वैलिड नॉलेज होता है और एक हमारे पास इनवैलिड नॉलेज होता है। ओके, वैलिड नॉलेज में कौन-कौन सी चीजें आ जाती हैं? इसमें आ जाता है प्रत्यक्ष, जो कि हम आगे देखेंगे। प्रत्यक्ष प्रमाण यहाँ पर आप देख सकते हो, ये है प्रत्यक्ष, जिसको इंग्लिश में परसेप्शन कहते हैं। ठीक है, सो वैलिड नॉलेज में आ जाता है प्रत्यक्ष, आ जाता है इन्फेरेंस आ जाता है। ठीक है, सो प्रत्यक्ष मतलब परसेप्शन, इन्फेरेंस मतलब अनुमाना, मतलब अनुमान लगाना, किसी चीज को गेस करना। उसके बाद तीसरा आ जाता है कंपैरिजन, यानी कि उपमना, ठीक है, किसी चीज को कंपेयर करना। और तीसरा आ जाता है टेस्टी, चौथा आ जाता है टेस्टिमनी, यानी कि शब्द, टेस्टिमनी को शब्द कहा जाता है। ठीक है, तो ये वैलिड नॉलेज होते हैं। और इसमें इनवैलिड नॉलेज होते हैं। इनवैलिड कौन सी चीज होती है? जिसमें हम लोगों को किसी भी तरीके का डाउट होता है। ठीक है, जहां पर हम तर्क करते हैं, तर्क का मतलब होता है आर्ग्यूमेंट। ठीक है, और उसके बाद किसी भी चीज में अगर हम लोग एरर रख लेते हैं तो वो इनवैलिड नॉलेज होता है। ओके, सो ये चीजें आपको याद रखनी है। ये जो लिस्ट मैंने आपको बताई है ये एंशिएंट इंडियन स्कूल के हिसाब से नॉलेज के प्रकार माने जाते हैं। इसमें इतना काफी है। अब जो क्वेश्चन आता है वो आता है प्रमाण से। सो सिलेबस में यहाँ पर आप लोग देखोगे प्रमाण के प्रकार होते हैं प्रत्यक्ष, अनुमान, उपमान, शब्द, अर्थपत्ति और अनुपलब्धि। बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत ज्यादा। ठीक है, तो छह प्रकार के प्रमाण हैं। पहले तो आप लोगों को याद रखना है, आप चाहे इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स हो या फिर हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स हो, आपको ये दोनों ही नाम पता होने चाहिए। अनुमान, इन्फेरेंस होता है, कैसा भी क्वेश्चन एग्जाम में आता है दोनों टर्म्स को यूज करके क्वेश्चन एग्जाम में आता है, ठीक है। सो सबसे पहले अगर हम प्रमाण की बात करते हैं, प्रमाण जो होते हैं इसको कहा जाता है source of knowledge. Source of knowledge इसको कहा जाता है। किसी चीज का उपाय भी हम इसको बोल सकते हैं, मेजर भी इसको बोल सकते हैं, ठीक है। अब देखो प्रमाण का एक मतलब प्रूफ भी होता है, ठीक है। प्रूफ होता है, मींस ऑफ नॉलेज इसको बोलते हैं, मींस ऑफ नॉलेज। सिलेबस में भी देखोगे सामने लिखा है प्रमाण, ब्रैकेट में लिखा है मींस ऑफ नॉलेज, यानी कि ज्ञान का साधन। ओके, सो ये प्रमाण के बेसिक इंट्रोडक्शन है। अब देखो आप लोगों ने एक टर्म जरूर सुनी होगी, प्रमाण पत्र। प्रमाण पत्र क्या होता है? प्रमाण पत्र होता है ना, जैसे मान लीजिए कि आप लोगों ने कोई गेम खेली, आपने उसमें टॉप किया, तो आप लोगों को एक प्रमाण पत्र दिया जाता है। वो क्या होता है? वो एक प्रूफ होता है, एक वैलिड प्रूफ होता है, ताकि आप लोग अगर उस गेम के सर्टिफिकेट के थ्रू कहीं किसी कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो या किसी को दिखाना चाहते हो तो पता चले कि एक्चुअल में आपने इस गेम में पार्टिसिपेट किया था, एक्चुअल में आपने कोई प्राइज जीता था। तो हर गेम के बाद, हर चीज के बाद प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन में प्रमाण पत्र दिए जाते हैं, जो कि एक प्रूफ होता है, सोर्स ऑफ नॉलेज होता है, मीन्स ऑफ नॉलेज होता है, ठीक है। सो अब देखो एक टर्म आपने ये भी सुनी होगी, प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं होती है। ये शब्द आप लोगों ने नहीं सुना है या सुना है, मुझे कमेंट करके एक बार बताइएगा जरूर, ठीक है। सो देखो प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं होती। अब यहाँ पर हम दूसरा जो पढ़ने वाले हैं वो है प्रत्यक्ष। प्रमाण का जो सबसे पहला पॉइंट होता है, जो सबसे पहला टाइप होता है, वो होता है प्रत्यक्ष। प्रत्यक्ष वो चीज होती है जो कि हमने अपने सामने फील की है या देखी है। जब भी हम अपने सेंस ऑर्गन्स की बात करते हैं, जब भी हमारी इंद्रियों की बात हो रही होती है, इंद्रियां कौन-कौन सी होती है? जैसे हमारे, हमने किसी चीज को टेस्ट किया, किसी चीज की खुशबू सूंघी, किसी को टच किया, किसी को देखा, किसी को सुना, ये सब हमारी इंद्रियां हमें बताती है ना। तो जब तक कोई चीज हम अपने सेंस ऑर्गन से देख लेते हैं उसको प्रत्यक्ष मानते हैं।
प्रमाण होता है प्रूफ। अब देखो इस स्टेटमेंट से आपको चीजें क्लियर हो जाएंगी। प्रत्यक्ष जो चीज मान लीजिए मैंने अपनी प्रत्यक्ष में यहाँ पर अपने आईज की मैं बात कर रही हूँ, जो चीज मैंने अपनी आंखों के सामने होती हुई देखी उसके लिए मुझे किसी को प्रूफ देने की जरूरत नहीं है, उसके लिए मुझे किसी को प्रमाण देने की जरूरत नहीं है, है ना। प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं होती। अब मैंने मान लीजिए किसी को अपने कानों से किसी को मेरे बारे में कुछ बात करते हुए सुन लिया, तो वो भी प्रत्यक्ष है जिसमें मेरे कौन से सेंस ऑर्गन्स का यूज हो रहा था, ईयर्स को एक्टिव वहां पर थे, ठीक है। जहां पर मैंने अपनी बारे में कुछ किसी को बात करते हुए सुन लिया तो वो प्रत्यक्ष था, तो उसके लिए मुझे किसी को सबूत, किसी को प्रूफ या किसी को प्रमाण देने की जरूरत नहीं है। तो इसीलिए कहा जाता है कि प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं होती। जो चीज आपने, अब देखो मैं आपको बोल रही हूँ कि पिज्जा बहुत बेकार होता है, खाने में अच्छा नहीं होता, मुझे टेस्ट उसका अच्छा नहीं लगता। आप लोगों ने ऑलरेडी पिज्जा टेस्ट कर लिया है, आप लोग बोल रहे हो कि नहीं मैम आप तो गलत कह रहे हो, पिज्जा तो बहुत टेस्टी होता है। तो मैं बोलूंगी बताओ मुझे प्रमाण दो। तो आप ये बोल सकते हो कि प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं होती कि मैं डेली एक दो पिज्जा ऐसे ही खा लेता हूँ। आपने मुझे बोला कि मैं डेली एक दो पिज्जा ऐसे ही खा लेती हूँ, तो इसके लिए मुझे किसी को प्रूफ देने की जरूरत नहीं है, मुझे टेस्टी लगता है तो लगता है, क्योंकि इसमें आपने अपना सेंस ऑर्गन, जो टेस्ट वाला ऑर्गन होता है हमारा, उसको यूज करके खुद उस चीज को चेक किया, किसी की सुनी सुनाई बातों पे नहीं आए। जहां पर खुद हम किसी चीज को देखते हैं, खुद किसी चीज को सुनते हैं, टच करके महसूस करते हैं, या फिर वहां पर किसी चीज को हमने खुद से टेस्ट किया, फील किया, वो चीज प्रत्यक्ष होती है। क्लियर है ये चीजें? सो प्रत्यक्ष होते हैं इंडियन लॉजिक में दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से प्रत्यक्ष होते हैं? एक होता है लौकिक, ठीक है, और दूसरा होता है अलौकिक। तो प्रत्यक्ष दो प्रकार के होते हैं, लौकिक और अलौकिक। ये आपने सिर्फ याद रख लेना है। और जो भी कभी भी आपको नजर आएगा ये लिखा हुआ कि फर्स्ट सोर्स ऑफ नॉलेज क्या होता है, ज्ञान प्राप्त करने का सबसे पहला तरीका क्या होता है, तो वो प्रत्यक्ष ही होता है, जिसको कि परसेप्शन कहा जाता है। ठीक है, प्रत्यक्ष क्यों होता है? सबसे पहला नॉलेज मैंने क्या किया, मैंने किसी चीज को देखा तो मैं उसको समझ गई, तो फर्स्ट सोर्स ऑफ नॉलेज है। अब आप मेरे लेक्चर को मान लीजिए पहली बार आप लोग लॉजिकल रीजनिंग पढ़ रहे हो, क्योंकि बच्चे इसमें डर जाते हैं तो वो पढ़ते ही नहीं है। आप में से बहुत बच्चे होंगे जो कि पहली बार लॉजिकल रीजनिंग पढ़ रहे हैं, तो आपको पता होगा आपने अपने क्या किया, पहला सेंस ऑर्गन अपने आंखें और कानों को यूज करके नॉलेज को गेन कर रहे हो और आपको समझ आ रही है चीजें। मैं, मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूं कि जो अभी तक मैंने पढ़ाया वो आपको समझ आ रहा है, है ना।
एक बार मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा, यहाँ तक अगर चीजें क्लियर हो चुकी हैं आपको तो जरूर बताइएगा, ताकि मैं भी मोटिवेटेड रहूं और ऐसे ही सेशंस आपके लिए कंटिन्यू करती रहूं। ओके, इसके बाद फिर आ जाता है दूसरा, प्रत्यक्ष के बाद है अनुमना, अनुमान कर, अनुमान लगाना, इन्फेरेंस जिसको कहते हैं। अनुमान लगाना क्या होता है, गेस करना होता है, है ना। अब मैं किसी प्रॉब्लम में फंस चुकी हूँ, मुझे उसका सॉल्यूशन चाहिए, तो मेरे पास कोई श्योर श्योर सॉल्यूशन नहीं है, मैं क्या कर रही हूँ, सॉल्यूशन को गेस कर रही हूँ, या फिर कोई बात मुझे थोड़ी बहुत पता है, बाकी मैंने गेस करके बात बढ़ाकर बता दी, वो अनुमान लगाना होता है, इन्फेरेंस होता है, गेस करना जिसको बोलते हैं। ओके, जो भी प्रमाण, ठीक है, जो भी प्रमाण किस पर बेस्ड होता है, बेस्ड ऑन रीजनिंग, ठीक है, जो भी प्रमाण रीजनिंग पर बेस्ड होता है और जिसकी मदद से हम लोग किसी भी कंक्लूजन तक पहुंच जाते हैं, यानी कि किसी भी निष्कर्ष तक पहुंच जाते हैं, वो अनुमान होता है। ठीक है, इसको आप लोग अजम्पशन के नाम से भी जानते हो, अजम्पशन और इन्फेरेंस दो नाम इसके होते हैं। ठीक है, अनुमान क्या करता है, अनुमान हमें मदद करता है किसी भी चीज को, किसी भी ट्रुथ को एक्सेप्ट करने में। किसके बेस पर, किसी भी ट्रुथ को एक्सेप्ट करते हैं यहाँ पर based on observation, based on the observation and previous truth. हमारा जो पुराना ऑब्जर्वेशन है, पुरानी जो हमने चीजें किसी की ऑब्जर्व की हैं, या फिर पुराना जो सच हमारे सामने था, उन सब चीजों के बेस पर, उन सब चीजों के हिसाब से किसी बात को सत्य मान लेना ही अनुमान होता है। इसको भी एक एग्जाम्पल के साथ मैं आपको बताती हूँ कैसे क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं। देखो, मान लीजिए कि दो फ्रेंड्स हैं ए एंड बी, ठीक है। बी ने क्या किया, ए को धोखा दे दिया, बी ने चीट किया ए पर, ओके। इसके बाद क्या हो गया, इन दोनों का हो गया ब्रेकअप। अब देखो सबको कितना इंटरेस्ट आने वाला है यहाँ पर, है ना। बी ने ए को चीट किया, इन दोनों का हो गया ब्रेकअप। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद इन दोनों का एक महीने के बाद वापस दोस्ती होगी, पैचअप हो गया, ओके। इसके बाद क्या हुआ, एक दो महीने के बाद फिर से इन दोनों में लड़ाई शुरू हो गई, फाइटिंग इनकी फिर से स्टार्ट हो गई। अब ए को क्या लगा, ए है एक गर्ल, शरीफ सी लड़की, ठीक है। ए को लगा कि अच्छा पहले सेम बात पर हमारी लड़ाई हुई थी, हमारा ब्रेकअप हुआ था, फिर पैचअप हुआ, अब सेम बात पर हमारी फिर लड़ाई हो रही है, इसका मतलब है कि ये बात जो है ये बात जो कर रहा है, पहले इस लड़के ने इसको झूठ बोला था जिसकी वजह से लड़ाई हुई थी, अभी फिर झूठ बोला। तो अब अपने पुराने ब्रेकअप को ध्यान में रखते हुए, अपना जो पुराना उनका ऑब्जर्वेशन था, अपना उनका जो पुराना एक्सपीरियंस था, इन चीजों को ध्यान में रखते हुए क्या हो गया, इन चीजों को ध्यान में रखते हुए ये लड़की समझ गई कि अब मुझे मान लेना चाहिए कि ये लड़का सही नहीं है। तो ये जो लड़की ने पुराने लड़ाई को ध्यान में रखते हुए, पुरानी बातों को ध्यान में रखते हुए ये डिसीजन लिया, इसको अनुमान कहते हैं कि उन्होंने अनुमान लगा दिया कि ये बात अब दो बार हो चुकी है तो बार-बार होगी। तो पुराने ऑब्जर्वेशन को ध्यान में रखते हुए, प्रीवियस ट्रूथ, पुरानी सच्चाइयों और बातों को ध्यान में रखते हुए जिस चीज को हम प्रमाणित करते हैं, जिस चीज को हम फाइनलाइज करते हैं, उसको अनुमान कहा जाता है। एग्जाम्पल पसंद आया? ओके, सो ऐसी चीजों को याद रखिए, एग्जाम में बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं होती, बहुत इजी क्वेश्चंस आते हैं इस यूनिट में से, ठीक है। इसके बाद आता है फिर तीसरा प्रकार जो कि है हमारे पास उपमना। उपमना का मतलब होता है कंपैरिजन, ठीक है। उपमना का मतलब होता है कंपैरिजन यानी कि तुलना करना, ओके। दो ऑब्जेक्ट्स अगर हमारे पास हैं, उन दोनों ऑब्जेक्ट्स के बीच में किसी भी तरीके का रिलेशनशिप फाइंड आउट करना, सिमिलैरिटीज यानी कि उनके बीच में समानताएं ढूंढना, कंपैरिजन करना होता है। क्लास में दो बच्चे हैं, क्लास में दो बच्चे हैं, मान लीजिए अंकिता और अर्जुन नाम के दो बच्चे क्लास में हैं, ठीक है। इन दोनों ने क्या किया, इन दोनों के टैलेंट को कंपेयर किया जा रहा है। मान लीजिए कि अंकिता डांसिंग में बहुत अच्छी है और अर्जुन नाम का जो लड़का है वो मैथ्स में बहुत अच्छा है, ठीक है। उसके अलावा ये स्टडीज में और ये भी बाकी के जो सिंगिंग है उसमें अच्छा है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर इन दोनों की चीजों को कंपेयर किया जा रहा है। It involves the draw-, drawing similarities between two objects. दो ऑब्जेक्ट्स, दो लोग या दो बच्चों के बीच में सिमिलैरिटीज को देखना कंपैरिजन कहलाता है, ठीक है। It is basically based on comparison and not just only perception and assumption. यहाँ पे सिर्फ सामने अपनी सेंसेस में क्या होता है या फिर हमारे साथ पहले क्या हुआ है, उन चीजों पर ध्यान नहीं दिया जाता, यहाँ पर कंपेयर किया जाता है हर एक चीज को। दैट इज कॉल्ड उपमना। ओके, ये देखो उपमना से क्वेश्चन मैं आपको बताती हूँ कैसा आता है। अच्छा, यहाँ पर ऐड नहीं किया गया। देखो इसमें से क्वेश्चन एक आता है, which one of the following source of knowledge in classical Indian philosophy is based on similarities of the unobserved object. इसको हिंदी मीडियम में भी बताती हूँ अभी। Similarities of unobserved object with a known object. Hindi में इसका क्या मतलब है? क्वेश्चन ये है कि मूल भारतीय दर्शन शास्त्र में प्रमाण का निम्नलिखित में से कौन सा स्रोत अज्ञात वस्तुओं की किसी ज्ञात वस्तुओं के साथ समानता पर आधारित होता है। मान लीजिए कि किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में मुझे नॉलेज नहीं है, एक टॉपिक है जिसके बारे में मुझे नॉलेज नहीं है, एक क्वेश्चन है जिसका आंसर मुझे नहीं आता, तो दूसरा क्वेश्चन जिसका आंसर मुझे आता था उसके साथ हमने उसको कंपेयर किया जो कि सेम ही टॉपिक से जुड़े हुए थे। हमने कंपेयर किया जिस चीज के बारे में मुझे नहीं पता उस चीज को जिस चीज के बारे में मुझे पहले से थोड़ा नॉलेज है उसके साथ कंपेयर किया जाएगा अगर, तो उसको उपमना कहा जाता है। ओके, सो इसी के साथ स्टूडेंट्स यहाँ पर आज के सेशन में मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किए तीन प्रकार के प्रमाण, जिसमें हमने प्रत्यक्ष, अनुमाना और उपमना को कंपैरिजन किया। नेक्स्ट हम अर्थपत्ति देखेंगे, अनुपलब्धि और शब्द देखेंगे। सो, सबसे पहले स्टूडेंट्स आप लोगों को ये पता है कि प्रमाण छह प्रकार के होते हैं। पहला जिसमें आता है प्रत्यक्ष, जिसको इंग्लिश में परसेप्शन कहा जाता है, और जैसे मैंने बताया था कि दोनों ही नाम आपको याद रखने हैं, आप चाहे इंग्लिश मीडियम से हो चाहे हिंदी मीडियम से हो। ओके, प्रत्यक्ष यानी कि जो चीजें हमारे सामने हमने देखी हैं, सुनी है, महसूस की हैं, वो होता है प्रत्यक्ष। अनुमान, अनुमान का मतलब होता है गेस करना, अज्यूम करना, जिसको इन्फरेंस कहा जाता है। और उपमना होता है कंपैरिजन, इसमें दो चीजों या दो लोगों की या दो ऑब्जेक्ट्स की क्वालिटीज को कंपेयर किया जाता है और फिर उससे प्रमाण निकाला जाता है। तो ये तीन चीजें ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके थे। नेक्स्ट हम कवर करने वाले हैं अर्थपति, जिसको कि पोस्टुलेशन कहते हैं। ओके, सो देखो ये है अर्थपति। ओके, सो अर्थपति इसके नाम से ही पता चल रहा है, इसका मतलब होता है अर्थ की उत्पत्ति। किसी भी वर्ड से उसका मीनिंग अगर निकलता है, किसी भी चीज से उसका अगर प्रॉपर मीनिंग निकलता है, उसको अर्थपति कहा जाता है। ठीक है, अर्थपति का मतलब होता है इम्प्लीकेशन, इम्प्लीकेशन, ठीक है। अर्थपति को एक और नाम से जाना जाता है, इसको अनुमान लगाना भी बोलते हैं हम, प्रिजम्पशन भी इसको कहा जाता है, अनुमान लगाना भी इसको कहा जाता है। तो ये चौथे टाइप का प्रमाण होता है जो कि अजम्पशन के ऊपर काम करता है। इसका एक और नाम होता है, एग्जाम में जो पूछा जाता है वही नाम है ये, इसका नाम है प्रमाणा ऑफ, प्रमाण ऑफ पोस्टुलेशन, ठीक है। इसको धारणा के प्रमाण के रूप में भी जाना जाता है। सो ये चीजें आपने याद रखनी है। अर्थपति से क्या होता है, बाय अर्थपति, इसको आप ऐसे लिख सकते हो कि बाय अर्थपति प्रमाण we understand the knowledge which we get through the relation and its implication. It include supposition, belief and presumption. ये क्या होता है, ये अर्थपति प्रमाण से हम उस ज्ञान को समझते हैं जो हमने दो चीजों के बीच में रिलेशन फाइंड आउट करके निकाला था, या फिर जो हमने गेस किया था पहले चीजों को, उनसे जो हमने कंक्लूजन निकाला था, उससे जो मीनिंग निकलता है वो अर्थपति कहलाता है। सिंपल से लैंग्वेज में अगर हम बात करें तो अर्थपति जो है ये अनुमान और उपमना में जो भी हमने चीजें सीखी थी या जो भी चीजें हमने फाइंड आउट की थी उसके बेस पर जो फाइनल मीनिंग हम निकालते हैं वो होता है अर्थपति। अर्थ की उत्पत्ति, यानी कि किसी वर्ड के मीनिंग का या किसी सिचुएशन के मीनिंग को समझना। ओके, अनुमान में हमने क्या किया था, हमने किसी चीज को गेस किया था, है ना, कि अगर हम ये करेंगे तो मे बी हो सकता है हम इससे बाहर निकल सके। यहाँ पर गेसिंग सिस्टम होता है। उपमना क्या होता है, कंपैरिजन किया जाता है। अब दो लोगों के बीच में हमने कंपेयर किया, दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में या दो सिचुएशंस के बीच में हमने कंपेयर किया, उससे जो हमारा फाइनल सॉल्यूशन, जो हमारा फाइनल कंक्लूजन निकला था, उसको समझना और उसको एक्चुअल में यूज करना इज कॉल्ड अर्थपति। Okay, it include supposition, beliefs and presumptions, ये तीन चीजें इसमें आती हैं, ठीक है। दो फैक्ट्स जिसके बारे में हमें ऑलरेडी पता है, ठीक है, दो चीजें या दो फैक्ट्स जिसके बारे में हमें ऑलरेडी पता है, उसको रिलेट करके कोई नया मीनिंग निकालना। अब कल हमने एक एग्जाम्पल लिया था ना, जिसमें मैंने आपको एक लड़का लड़की की स्टोरी, स्टोरी के थ्रू बताया था कि ये दोनों फ्रेंड थे, इनका ब्रेकअप हो गया, ए का एक वो ब्रेकअप हो गया, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, ए कुछ समय के बाद वापस समझ गई थी कि दूसरी बार फिर सेम बात पर हमारी लड़ाई हो रही है, तो ए ने क्या किया, अपने पुराने नॉलेज को यूज करके, अपने साथ जो पुरानी घटना हुई थी उसको यूज करके ये समझ लिया कि अभी ये नहीं चलने वाला। तो ये जो फाइनल डिसीजन ए ने दूसरी बार ब्रेकअप वाला लिया था, तो ये क्या है, वो अर्थपति है।
कि जिस चीज के बारे में <clears throat> सॉरी कि जिस चीज के बारे में हमें पहले से पता है, जिस चीज के बारे में हमें नॉलेज है, लेकिन हमें उसको ध्यान नहीं देते थे, हम उसको कहीं यूज नहीं करते थे उस नॉलेज को, अब हम उसके बारे में समझ भी चुके हैं और अच्छे से उसको यूज भी कर रहे हैं, that is called अर्थपत्ति। ओके, नेक्स्ट आ जाता है <clears throat> अनुपलब्धि, दैट इज नॉन एप्रीहेंशन। अब देखो उपलब्धि बहुत आसान है, उपलब्ध होना, उपलब्ध होने का मतलब होता है अवेलेबल होना, है ना। अनुपलब्धि, अनुपलब्धि का मतलब क्या हो गया? इसका मतलब हो गया नॉट अवेलेबल, नॉट अवेलेबल, जो कि उस समय हमारे पास अवेलेबल नहीं है, वो उपलब्ध नहीं है, दैट इज कॉल्ड अनुपलब्धि, नॉन एप्रीहेंशन। ओके, अनुपलब्धि और non apprehension is the fifth type of प्रमाण। ये पांचवें प्रकार का प्रमाण होता है जो ज्ञान की अनुपस्थिति पर आधारित होता है। नॉलेज का अगर एब्सेंस उस पर्टिकुलर पॉइंट पर है तो वहां पर उसको अनुपलब्धि प्रमाण कहा जाता है। It involves accepting a proposition as true because it can not be proven false. इस चीज को मैं लिख रही हूं, आप लोगों को हिंदी में भी अभी बताती हूँ। It involves accepting a proposition as true because, because it cannot be proven false. Okay, so ये होता है अनुपलब्धि, नॉट अवेलेबल। इसमें एक प्रस्ताव को सत्य मानना शामिल होता है। इसके केस में हम किसी प्र-, प्रस्ताव को सत्य मान लेते हैं क्योंकि हम इसे झूठा साबित नहीं कर पाए। मान लीजिए कि कोई कोर्ट केस चल रहा है, उसमें किसी पर्सन ए को हमें क्या करना था, पर्सन ए जो है वो लायर है, वो क्रिमिनल है, लेकिन इस पर्सन को वहां पर हम झूठा, वहां पर हम ट्रू साबित नहीं कर पाए, हम ये साबित नहीं कर पाए कि एक्चुअल में ये क्रिमिनल है, तो हमें उसको एक क्या मानना पड़ गया, लास्ट में ये मानना पड़ गया कि वो क्रिमिनल नहीं है। क्यों? क्योंकि हम उसके खिलाफ सबूत इकट्ठा नहीं कर पाए, सबूत वहां पर अवेलेबल नहीं थे, उपलब्ध नहीं थे। दैट इज कॉल्ड अनअवेलेबिलिटी। किसी एक ऐसे सिचुएशन में जहां पर हम, हमें किसी सिचुएशन को सत्य मान लेना पड़ता है क्योंकि हम उसको झूठा साबित नहीं कर पाते हैं। ओके, अनुपलब्धि, नॉट अवेलेबल।
It is the immediate knowledge of non existence of an object and knowledge नहीं है क्योंकि हमारे पास कोई सबूत नहीं है, कोई प्रमाण नहीं है, कोई ज्ञान नहीं है उस चीज को लेकर के, इसलिए हमें उसको सत्य ही मानना पड़ रहा है। ओके, नेक्स्ट आ जाता है शब्द। ये थोड़ा सा उल्टा सा दिख रहा है, ये इस तरीके से लिखा है शब्द प्रमाण। शब्द क्या होते हैं? शब्द जैसे मैं बोल रही हूँ, मैं क्या कर रही हूँ, मैं वर्ड्स का यूज कर रही हूँ ना, शब्द इसको बोलते हैं, वर्ड्स इसको बोलते हैं। तो बोलकर जो चीजें होती हैं, हमने कम्युनिकेशन में पढ़ा था, बोलकर कोई चीज जो होती है उसको क्या कहते हैं, वर्बल कम्युनिकेशन कहते हैं। सो, वैसे ही यहाँ पर शब्द को वर्बल टेस्टिमनी कहते हैं। ओके, सो शब्द होता है वर्बल टेस्टिमनी, या फिर उसको वर्ड्स के नाम से भी आप जान सकते हो। ओके, वर्ड्स, ठीक है। अब वर्ड्स का क्या मतलब है, हम यहाँ पर बात कर रहे हैं वर्ड्स की, तो ये है वर्ड प्रमाण। ठीक है, वर्ड प्रमाण हमें बोलता है कि जो भी हमारे वेद में, हमारे पुराणों में चीजें लिखी हुई हैं, उसमें जो वर्ड्स का यूज किया गया है, उसमें जो शब्द लिखे गए हैं वो बिल्कुल सत्य हैं, हमें बिना डाउट किए उन चीजों को जरूर मानना चाहिए। ठीक है, ये किसी अथॉरिटी के शब्दों पर विश्वास करता है। अब इसका एक एग्जाम्पल ये भी आप मान सकते हो, कोर्ट में मान लीजिए केस चल रहा होता है, मूवीज में तो देखा ही होगा, है ना, उसमें क्या होता है, किसी गवाह को बुलाया जाता है। ठीक है, सबूत क्या थे, सबूत की बात हमने की थी यहाँ पर जो कि अवेलेबल नहीं थे। वैसे गवाह होते हैं, जो गवाह क्या होता है, गवाह एक पर्सन होता है जिनके वर्ड्स पर विश्वास करके, जिनकी स्टेटमेंट पर विश्वास करके जज क्या करते हैं, एक बड़े से बड़ा डिसीजन ले लेते हैं। तो गवाह के वर्ड्स पर विश्वास किया जा रहा है, चाहे ये झूठा भी होगा फिर भी उन पर विश्वास किया जा रहा है। मान लीजिए एक के ऊपर कोई केस चल रहा है, उसने अपने किसी रिलेटिव को बुला लिया कि मेरे नाम पर आप गवाही दे दीजिए, ठीक है, रिश्तेदार की उनके साथ अच्छी पटती नहीं थी, रिश्तेदार ने क्या किया, गलत गवाही दे दी, झूठ बोल दिया कि हाँ मैंने इसको अपनी आंखों से देखा था चोरी करते हुए, वो तो गलत हो गया। कोई भी लोग झूठ बोल सकते हैं ना, हम किसी पे विश्वास नहीं कर सकते। तो ये होता है वर्ड्स। <clears throat> लेकिन प्रमाण में ये कहा जाता है कि जो भी शब्द होते हैं, जो भी किसी के वर्ड्स होते हैं, जो भी किसी की वर्बल टेस्टिमनी होती है, उस पे हमें विश्वास करना चाहिए अगर वो एक पर्टिकुलर अथॉरिटी के द्वारा रखी गई है। ऑफिशियल इसकी डेफिनेशन बताती हूँ।
इसमें किसी ऐसे व्यक्ति की गवाही के आधार पर किसी प्रस्ताव की सच्चाई को स्वीकार किया जाता है जिसे उस विशेष क्षेत्र में एक प्राधिकरण माना जाता है। शब्द को सभी प्रमाणों में से सबसे ज्यादा विश्वसनीय माना जाता है। शब्द को क्या माना जाता है? मोस्ट रिलायबल माना जाता है, सबसे ज्यादा विश्वसनीय माना जाता है अकॉर्डिंग टू बुक्स। लेकिन मेरा ऐसा पर्सनली मानना है कि किसी के शब्दों पर हमें विश्वास नहीं करना चाहिए, है ना। अभी मान लीजिए कि मैं, हमारी लाइव क्लास चल रही है, हम सब ये पढ़ रहे हैं, ठीक है, बाद में बच्चे बोल देंगे कि अरे मैम तो पढ़ाती ही नहीं है कुछ भी, मैं आपके शब्दों पे कैसे विश्वास कर लूं। आपने हमारे जो सीनियर सर हैं उनको बोल दिया कि हमारी तो लॉजिकल रीजनिंग की क्लासेस ही नहीं हुई है और उन्होंने मान लिया बाय चांस, ठीक है, तो ये क्या हुआ, शब्द प्रमाण हुआ। लेकिन सिर्फ इस पर भरोसा नहीं किया जा सकता। अगर आप ऐसे बोलते हो कि क्लास नहीं हुई तो वो क्या करेंगे, ऐप पे जाकर सब देखेंगे, रिकॉर्ड्स में जाकर सब देखेंगे कि अच्छा इस दिन ये वाला लेक्चर हुआ था। तो अकेले वर्बल टेस्टिमनी, अकेले किसी के शब्द प्रमाण पर विश्वास नहीं किया जा सकता, ओके, एंड ये मोस्ट रिलायबल माना जाता है अकॉर्डिंग टू बुक्स। आपको क्या लगता है, किसी के वर्ड्स पे विश्वास करना चाहिए? किसी के जैसे गवाह हैं उन पर विश्वास किया जाना चाहिए या नहीं किया जाना चाहिए? आपके इसमें क्या व्यूज हैं मुझे बताइएगा जरूर कमेंट करके, ठीक है। थोड़ा सा इंटरेक्टिव रखा कीजिए सेशन को, कमेंट करके बताइए करें, क्योंकि आप लोग रेगुलर स्टूडेंट्स हो हमारे, हमें भी पता चलता है कमेंट से ही कि कौन-कौन बच्चे रेगुलरली हमारे वीडियोस देख रहे हैं। और definitely I am hundred percent sure जो रेगुलरली देख रहे हैं, इंटरेक्शन रख रहे हैं, जरूर उनका एग्जाम क्वालिफाई होगा ही होगा अगर आप इन वीडियोस को अच्छे से सुन रहे हो। Okay, so verbal statement must have a valid cause for its information to be true. जो मौखिक बयान होता है इसकी जानकारी के सत्य होने का एक वैध कारण होना चाहिए, तभी इस पर विश्वास किया जा सकता है। ओके, टेस्टिमनी जो होती है, वर्बल टेस्टिमनी हमेशा एक पर्सनल होती है, हमेशा ये व्यक्तिगत ही रहती है। ओके, सिर्फ इसको इतना ही याद रखिए। और यस, वर्बल टेस्टिमनी के दो टाइप्स भी होते हैं, वैदिक टेस्टिमनी और दूसरा होता है सेक्युलर, जिसको कि लौकिक कहा जाता है। वैदिक और सेक्युलर जिसको लौकिक कहा जाता है हिंदी में, ठीक है। सो वैदिक क्या होता है? वैदिक वेद से रिलेटेड टर्म है। वेदों पुराणों में जो कुछ लिखा है हमेशा उसको सत्य मानना चाहिए। आप लोगों ने ये चीज जरूर सुनी होगी कि आपके जीवन में अगर कोई भी परेशानी है, आप किसी के साथ शेयर नहीं कर पाते, फैमिली फ्रेंड्स किसी के साथ शेयर नहीं कर पाते, उस चीज का हल आप लोग गीता में ढूंढिए, आपके दिमाग में, आपके मन में कोई भी समस्या अगर चल रही है, ठीक है, कुछ भी चीज अगर चल रही है, उसका सॉल्यूशन आपको गीता में लिखा हुआ जरूर मिलेगा। तो वो वर्बल टेस्टिमनी है। एंड जिन लोगों ने गीता अच्छे से पढ़ी हुई है वो लोग यही कहते हैं कि जरूर इस पे विश्वास किया जाना चाहिए, इसमें कहे हुए शब्द, इसमें लिखी हुई बातें बिल्कुल सत्य है, रियल लाइफ से हमेशा सबके रिलेट करती है। ठीक है, सो ये होते हैं वैदिक चीजें। अब देखो क्वेश्चंस किस प्रकार से पूछे जाते हैं। Which of the following sources of knowledge in classical Indian philosophy is based on similarities of the unobserved object with known object. हमने क्या बताया था, दो चीजों के बीच में सिमिलैरिटीज देखनी है, कंपैरिजन देखना है, जिसमें से एक अनऑब्जर्व्ड ऑब्जेक्ट है और एक नॉन नोन ऑब्जेक्ट है जिसके बारे में एक हमें पता है, दूसरा जो कि अज्ञात है, तो उसको उपमना कहा जाता है। नेक्स्ट है the knowing self knows objects through the instrument instrumentality of the sense organ इंद्रियां, but the existence of इंद्रिय is proved by अनुमान प्रमाण। जैसे कि टॉपिक में सबसे पहले कहा structure and kind of anumana. Anumana मतलब अनुमान यानी कि इन्फेरेंस, उसको हम कल भी डिस्कस कर चुके हैं। ये प्रमाण का भी एक प्रकार होता है, है ना। सो, प्रमाण में अनुमाना क्या होता है, अनुमान लगाया जाता है, गेस किया जाता है, अज्यूम किया जाता है। किसको अज्यूम करने की बात हमने कही थी कि प्रीवियस मेरा कोई नॉलेज है उसको मैं यूज करके न्यू सिचुएशन में अज्यूम करके किसी कंडीशन से बाहर निकल सकती हूँ, किसी प्रॉब्लम से बाहर निकल सकती हूँ। अब मान लीजिए सेम प्रॉब्लम में मैं पहले भी फंसी थी, अभी भी फंसी हूँ, तो मेरा जो पुराना एक्सपीरियंस था, जो पुराना नॉलेज था, उसको ध्यान में रखते हुए मैं नए सिचुएशन से बाहर निकल सकती हूँ। ये अनुमान का एक एग्जाम्पल मैंने आपको बताया था, ठीक है। So anumana inference occupies a central place in Hindu school of logic, जिसको न्याय कहा जाता है। न्याय शास्त्र अपने आप में ही एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, जिसको हिंदू स्कूल ऑफ लॉजिक कहा जाता है कि हिंदुइज्म में, अपने सनातन धर्म में किन किन चीजों पे ध्यान देना चाहिए, कौन कौन सी लैंग्वेजेस यूज होती है सनातन धर्म में, यानी कि न्याय में क्या क्या चीजें होती है। तो न्याय फिलोसफी बहुत इंपॉर्टेंट है, वैशेषिका फिलोसफी बहुत इंपॉर्टेंट है। इस पे भी अगर सेपरेट वीडियो चाहते हो तो कमेंट करके बता दीजिएगा। अब देखो यहाँ पर अनुमाना में क्या कहा गया है कि इसको फाइव स्टेजेस में, न्याय के अकॉर्डिंग अनुमान को पांच हिस्सों में बांटा जाता है। ये एक क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है कि हिंदू स्कूल ऑफ लॉजिक या फिर इंडियन स्कूल ऑफ लॉजिक न्याय के हिसाब से इन्फेरेंस को यानी कि अनुमान को कितने स्टेजेस में बांटा गया है, तो आंसर होगा पांच स्टेजेस। वो स्टेजेस कौन-कौन से हैं? पहला है प्रोपोजिशन, दूसरा है ग्राउंड, तीसरा है illustration, application and conclusion. English के लिए ये है, हिंदी मीडियम यहाँ पर देख सकते हो। प्रोपोजिशन को प्रतिजना, प्रतिज्ञा कहा जाता है। लिटरली प्रॉमिस, कोई भी जो हम वादा करते हैं वो होता है प्रोपोजिशन।
पहले ही लेक्चर में, लॉजिकल रीजनिंग के पहले लेक्चर में हमने कहा था ना, जैसे हम ये चीजें पढ़ते थे, ऑल डॉग्स आर कैट, ये क्या थी? प्रीमाइसेस थे, प्रोपोजिशंस थी हमने पढ़ी हुई। तो ये प्रतिज्ञा होती है, एक वादा होता है जो कि एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ओके, इसके बाद आता है ग्राउंड। ग्राउंड क्या होता है कि किसके बेस पर ये बात बोल रहे हो। अब आपने मुझे कोई बात बताई तो मैं आपको बोलूंगी किस बेसिस पे आपने ये बात कही, किस ग्राउंड पे आपने ये बात कही, उसको हेतु कहा जाता है। ठीक है, यहाँ पर जमीन थोड़ा सा गलत मीनिंग आ गया इसका, किस बेस पर आपने ये बात कही, दैट इज कॉल्ड ग्राउंड। और आसान टर्म हेतु के लिए होता है रीजन। ठीक है, अब एक चीज ये है कि अगर मान लीजिए मैं बोलती हूँ कि मैंने 15 केजी वेट लॉस किया पिछले सात दिनों में, एक एग्जाम्पल मैंने ले लिया कि मैंने 15 किलो वेट पिछले सात दिनों में कम किया। अब मैंने बता दिया कैसे कम किया, क्योंकि मैं डाइटिंग कर रही थी, मैं दिन में सिर्फ एक ही टाइम खाना खा रही थी। तो ये क्या दिया, ये इस प्रोपोजिशन का हेतु मैंने दिया, इसका कारण मैंने बताया कि इसकी वजह से मैंने वेट लॉस किया है। तो हेतु मतलब कारण होता है। एग्जाम में कभी भी क्वेश्चन आएगा, जैसे कि एक क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कि पहाड़ में से धुआं निकल रहा है, तो कोई बोलता है कि पक्का वहां पर आग लगी है, तो कोई इसका रीजन, इसका हेतु क्या होगा कि हमें पता है जहां पर भी धुआं होता है इसका मतलब आग ही होती है, तो वो उसका हेतु होता है। इलस्ट्रेशन होता है उदाहरण, ठीक है, एग्जाम्पल। नेक्स्ट आ जाता है एप्लीकेशन। उपन्याय एप्लीकेशन होता है कैसे उस चीज को अप्लाई करना है, कैसे उस चीज को वहां पर यूज या कैसे उसको इस्तेमाल करना है, दैट इज कॉल्ड एप्लीकेशन। अगला है कंक्लूजन यानी कि निगमना, निष्कर्ष। तो ये आपको तो पता ही है, कंक्लूजन सबसे लास्ट में ही हमेशा होता है। ओके, सो देखते हैं इसमें से क्वेश्चंस किस तरीके से पूछे जाते हैं। सो देखो एक क्वेश्चन ये था, according to classical Indian school of logic what is the correct sequence of steps involved in anumana inference. So देखो यहाँ पर दिया है प्रतिजना, हेतु, उदाहरण, उपन्याय और निगमना। तो आपको ये जो मैंने बताया इनका हिंदी मीनिंग भी याद होना चाहिए, और कई बार इंग्लिश में क्वेश्चंस आते हैं, सेम क्वेश्चन होगा लेकिन जो ऑप्शंस हैं वो ऐसे होंगे, प्रोपोजिशन फिर हेतु, ये ये कंक्लूजन, इस तरीके से चीजें होंगी। तो आपको सब कुछ चीजें पता होनी चाहिए। ओके, तो पहला है प्रतिजना, हेतु, उदाहरण, उपन्याय और निगमना। ये क्वेश्चन दो से तीन बार आ चुका है एग्जाम में। अगर आप लोग सेट एग्जाम के साथ साथ ugc net exam की भी तैयारी कर रहे हो तो भी ये सीरीज आपको बहुत हेल्प करती है। ओके, सो प्रतिजना, इसको देखो और, और नाम भी है। प्रतिजना का मतलब प्रोपोजिशन तो मैंने आपको बताया। प्रतिजना प्रोपोजिशन के अलावा अगर कभी थीसिस लिखा होगा तो इसका मतलब है कि हम प्रोपोजिशन यानी कि क्लासिकल इंडियन स्कूल में यानी कि न्याय के फर्स्ट स्टेज की बात कर रहे हैं। तो ये तीन नाम इसी के हैं, इसको नोट कीजिएगा, ठीक है। सो देखो प्रतिज्ञा क्या होता है, it is the thesis to be established which makes a statement. ये स्थापित की जाने वाली थीसिस है जो एक बयान देती है, अर्थात जिससे कोई बात सिद्ध हो। उदाहरण के लिए पहाड़ी उग्र है। अब आपको ना एग्जाम में हमेशा यही क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, हिल इज फेयरी, क्योंकि वहां पर आग लगी है, स्मोक है, धुआं है, because there is smoke on the hill, ठीक है। यही एग्जाम्पल दिखेंगे क्योंकि अगर हम लोग इंडियन फिलोसफी की बात करें ना, वहां पर जो एग्जाम्पल दिए गए हैं, उन बुक्स में जो एग्जाम्पल दिए गए हैं इन चीजों को समझाने के लिए, वो यही है कि पहाड़ी से धुआं निकलता है तो कोई दूसरा बोलता है कि वहां पर आग लगी है। क्यों बोलता है? क्योंकि उनको पता है कि किचन में अगर धुआं निकल रहा हो मतलब वहां पर आग लगी है। यही एग्जाम्पल हमारी बुक्स में लिखे हैं, यही एग्जाम्पल क्वेश्चंस जो हैं एग्जाम में पूछे जाते हैं। सो थीसिस क्या होता है? एक ऐसी स्टेटमेंट होती है जिसको हमें प्रूव करना होता है। अब जैसे एक स्टेटमेंट यहाँ पर दे दी गई, the hill is fiery, the hill is fiery, पहाड़ी जो है वो उग्र है, पहाड़ फायरी, ठीक है, पहाड़ में आग लगी हुई है। अब इस बात को पहाड़ में मैंने जैसे मान लीजिए, इसको और सिंपल करती हूँ आप लोगों के लिए, पर्सन ए मैं हूं अंकिता, ठीक है, मैंने बोल दिया आप लोगों को कि पहाड़ी उग्र है, पहाड़ हिल इज फायरी, ठीक है, पहाड़ में आग लगी हुई है। अब कोई दूसरा पर्सन है मेरा फ्रेंड एक्स वाई जेड, उन्होंने पूछ लिया कि आपको कैसे पता पहाड़ में आग लगी है, ठीक है, मैंने तो बोल दिया। उसके बाद उन्होंने पूछा आपको कैसे पता पहाड़ में आग लगी है, तो उसका मुझे कारण देना पड़ेगा, रीजन देना पड़ेगा, हेतु देना पड़ेगा कि उन्होंने बोला कि because there is smoke in the hill, क्योंकि पहाड़ में से धुआं निकल रहा है इसलिए स्मोक है। It states the reason for the statement. ये जो स्टेटमेंट थी इसको हमने क्यों बोला, इसका कारण मैं दे रही हूँ, ठीक है। अब जैसे किसी पर्सन ए को मैंने बोल दिया कि आप, आप बहुत टॉल हो, ठीक है, मैंने इनको बोल दिया कि आप बहुत टॉल हो। इसके बाद मैंने इनका कारण भी दे दिया क्योंकि आप एक एथलीट हो तो आपकी हाइट ज्यादा है, आप अच्छे खासे टॉल हो, तो ये मैंने रीजन दे दिया। पहले मैंने सिर्फ थीसिस कही, एक स्टेटमेंट बोलकर छोड़ दिया, ठीक है। उसके बाद क्या हो गया, उसका जो कारण बताया गया, because जहां पर आ गया वो हेतु होता है, आइडेंटिफाई कर लोगे। तीसरा है उदाहरण, एग्जाम्पल देने के लिए। अब मैंने बोला अच्छा, पहले मैंने बोल दिया कि आग लगी है पहाड़ में क्योंकि देखो वहां से धुआं निकल रहा है। अब मेरे फ्रेंड को फिर भी नहीं समझ आया, फिर मैंने बोला कि जहां पर भी धुआं होता है वहां पर पक्का आग ही होती है, जैसे कि किचन में। तो ये मैंने एक उदाहरण दे दिया।
उपन्याय मतलब एप्लीकेशन, अब उस चीज को यूज कैसे किया जाएगा, it is the application of universal proposition to a particular instance, for, for example the hill is smoky, क्योंकि देखो पहाड़ी धुआंधार है, ये मैंने यहाँ पर अप्लाई कर दी बात। उसका निष्कर्ष क्या निकला, यह पूर्ववर्ती निष्कर्षों से निकला गया निष्कर्ष है, उदाहरण के लिए इसीलिए पहाड़ी उग्र है। जहां पर हमने देयरफॉर या फिर सो ऐसे टर्म्स को यूज करते हैं तो वो हमेशा बताती है कि ये कंक्लूजन है। तो कुछ कीवर्ड्स हैं जैसे देयरफॉर हो गया, सो हो गया, ये कंक्लूजन बताता है, इसीलिए ऐसा हुआ है। Because, because कब लगाते हैं, क्योंकि, क्योंकि कब बोलती हूँ मैं किसी को, क्योंकि मैं बोलूंगी आपको कि पढ़ लीजिए, अगर नहीं पढ़ोगे तो फेल हो जाओगे, ठीक है, क्योंकि आपने अब रिजल्ट आ गया, कोई बच्चा फेल हो गया तो मैं बोलूंगी क्योंकि आपने मेहनत नहीं की थी, तो मैंने आपको क्योंकि बोलकर क्या किया, कारण बताया, ठीक है। बहुत इजी है, बहुत इंटरेस्टिंग है। अब देखो ये क्वेश्चन इसमें से आया था, थीसिस प्रतिजना, ठीक है, ऐसे कैसे याद रखोगे, कारण क्या होता है, कारण होता है हेतु। कारण कैसे बताया जाता है, because से बताया जाता है, है ना। उसके बाद एग्जाम्पल, एग्जाम्पल क्या दिया था, एग्जाम्पल में आता है लाइक, एज, इस तरीके की जो स्टेटमेंट है जहां पर किसी चीज के साथ उसको कंपेयर किया जा रहा है, ठीक है। सो सी में देखो यहाँ पर एज, एज यूज किया है ना word, whenever there is smoke there is fire, as in the kitchen, so ये आ गया, ठीक है। इसके बाद फाइनल हमने कंक्लूजन क्या निकाला था, एप्लीकेशन क्या किया था, the mountain also has smoke accompanied by fire like the kitchen. यहाँ पर हमने कंपेयर कर दिया, अप्लाई कर दिया उस एग्जाम्पल को। पहले हमने एग्जाम्पल दिया सिर्फ, उसके बाद करंट सिचुएशन में एग्जाम्पल को हमने रिलेट कर दिया। थीसिस क्या होती है, थीसिस हमें बताती है कि माउंटेन में आग है, जो पहली स्टेटमेंट है जहां से किसी बात को शुरू किया जाता है वो थीसिस कहलाती है। तो ये क्वेश्चन है, इसका आंसर यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हो। ओके, हिंदी मीडियम के लिए भी चीजें सेम है, इंग्लिश के लिए भी सेम है। क्वेश्चन का तरीका क्या होता है मैंने बता दिया। अगला है व्याप्ति। व्याप्ति जिसको इन वेरिएबल रिलेशन यानी कि अचल रिलेशन कहा जाता है। ओके, सो देखो व्याप्ति का ये क्वेश्चन है। इस पे जाने से पहले आपको बता देती हूँ कि व्याप्ति एग्जैक्टली क्या होता है। ओके, देखो व्याप्ति बेसिकली दो प्रकार की होती है। पहली स्टेटमेंट जो इसमें दी गई है ना, व्याप्ति between two terms of equal extension is called समव्याप्ति, और दूसरा है the relationship between fire and smoke in is that of समव्याप्ति। ठीक है, समव्याप्ति। व्याप्ति दो प्रकार की होती है, एक है असम व्याप्ति और दूसरी है समव्याप्ति। ओके, व्याप्ति जो दो टर्म्स के बीच में, व्याप्ति जो कि दो टर्म्स के बीच में इक्वल रिलेशन बताती है, इक्वल एक्सटेंशन बताती है, उसको समव्याप्ति कहते हैं। जैसे कि देखो दो चीजें हैं, अगर मैं किसी को नेमेबल बोलती हूँ या फिर नोएबल बोलती हूँ, जिस चीज के बारे में जिसका नाम मुझे पता है, जिस चीज के बारे में मुझे पता है, कुछ भी लिख दो मतलब तो उसका सेम ही रहेगा, है ना, मतलब तो क्या रहेगा उसका सेम ही रहेगा। तो ये होती है समव्याप्ति, सेम नाम। ठीक है, जैसे नेमेबल का मतलब हो गया नाम योग्य, नोएबल हो गया जानने योग्य। तो दोनों क्या है, सेम एक्सटेंशन बताता है। जो नाम जो भी नेमेबल है वो नोएबल जरूर होगा, जो नाम योग्य है वह जानने योग्य जरूर होगा, इसको कहते हैं समव्याप्ति। और दूसरा होता है असमव्याप्ति। असमव्याप्ति क्या करता है, इसका ऑपोजिट होता है। जिस चीज का जो नाम योग्य नहीं है वो जानने योग्य भी नहीं होगा, that is called असमव्याप्ति। ठीक है, ये टाइप से क्वेश्चन के हिसाब से। अब आते हैं व्याप्ति की डेफिनेशन पर। सो व्याप्ति implies a correlation, correlation between two facts. दो तथ्यों के बीच में जो रिश्ता बताता है वो होता है समव्याप्ति। ठीक है, जिसमें से दो चीजों के बीच में रिलेशनशिप बताया जा रहा है, इसमें से जो एक चीज होती है इसको हम व्याप्ति कहते हैं और परवेदित कहते हैं, परवेडेड कहते हैं। ठीक है, और दूसरी तरफ परवेद होता है जिसको व्यापक कहा जाता है। तो ये होती है व्याप्ति की बेसिक से डेफिनेशन। ओके, एक चीज और है यहाँ पर, जो लास्ट में हमने हेतु पढ़ा था ना, हेतु का मतलब मैंने रीजन बताया था, कारण बताया था, ये मिडल टर्म भी होता है। हम लोगों ने फर्स्ट लेक्चर में पढ़ा है ना मिडल टर्म, कोई कंफ्यूजन है तो अभी भी पूछ सकते हो। ओके, इसके अलावा जैसे यहाँ पर कहा है the relation between fire and smoke is that of समव्याप्ति। समव्याप्ति क्या हो गया, सेम रिलेशनशिप। फायर और धुएं के बीच में, आग और धुएं के बीच में रिलेशनशिप होता है क्या? नहीं होता है। ठीक है, असमव्याप्ति का एग्जाम्पल था ये, लेकिन इसमें समव्याप्ति कहा गया है।
ठीक है, एक्सटेंशन सेम होनी चाहिए। यहाँ पर दो चीजें अलग अलग हैं, स्मोक और फायर, धुआँ और आग दो अलग अलग चीजें हैं। ठीक है, तो ये असम व्याप्ति की कैटेगरी में आएगा। ओके, सो आई होप ये चीज बिल्कुल क्लियर आपको हो चुकी है। इसी के साथ अगला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन से भी आपके और टाइप्स क्लियर हो जाएँगे। इन अन्वया व्यतिरेकी middle term is both positively and negatively related to major term. ठीक है, सो ये पॉजिटिवली भी और नेगेटिवली भी मेजर टर्म के साथ रिलेट करती है। तो ये वाली स्टेटमेंट क्या है, बिल्कुल ट्रू है। दूसरी स्टेटमेंट बोलती है द नॉलेज ऑफ व्याप्ति इन अव्यय व्यतिरेकी is arrived at through the joint method of agreement in presence and in absence. ठीक है, सो ये भी ट्रू है, इसमें ज्यादा कंफ्यूज नहीं होना। जब हम अनुमना को ना, जब हम अनुमान को क्लासिफाई करते हैं या क्लैरिफाई करते हैं व्याप्ति के ध्यान में रखते हुए, तो वो उसको तीन हिस्सों में बांटकर चलता है। ठीक है, तो वो तीन हिस्से कौन-कौन से होते हैं? अच्छा, वो तीन हिस्से कौन-कौन से होते हैं? वो होते हैं केवल न्याय व्यतिरेकी, अव्यय व्यतिरेकी और केवल केवलान्वयी अनुमना। ये तीन चीजें होती है। ठीक है, कंफ्यूजन रहेगा, नोट्स एक बार पढ़ लीजिएगा फिर से, आप लोगों को कोई भी डाउट इसमें नहीं रहेगा उसके बाद। ठीक है, इसी के साथ फिर अगला जो टॉपिक है वो है हेत्वाभास। फैलेसी ऑफ इन्फरेंस इसको कहा जाता है, निष्कर्ष का भ्रम इसको कहा जाता है। फैलेसी आपको पता है भ्रम होता है, किसी को भ्रमित करना फैलेसी कहलाता है। ओके, अपने आप में ना फैलेसी भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसमें बहुत सारे डिफरेंट टाइप्स होते हैं, जैसे कि एक होता है फॉर्मल फैलेसी, एक होता है इनफॉर्मल फैलेसी। अगर आपने वो अभी तक नहीं पढ़ा है, कुछ भी उसके बारे में नॉलेज नहीं है, क्वेश्चंस नहीं देखे हैं, तो कमेंट कीजिए, उस पर भी एक वीडियो लेकर आऊंगी। कमेंट नहीं करोगे, मुझे बताओगे नहीं, तो फिर मुझे पता कैसे चलेगा कि कौन-कौन से टॉपिक्स में आपको डाउट्स हैं। ओके, सो बताना जरूर है। सो, हेत्वाभास क्या होता है ये जानना सबसे जरूरी चीज है इस क्वेश्चन में सबसे पहले। ओके, किसी भी स्टूडेंट को डेफिनेटली अभी तक हेत्वाभास के बारे में नहीं पता होगा। ओके, हेत्वाभास देखो क्वेश्चन में लिखा है द फैलेसी हेत्वाभास produced in the conclusion due to repudiation of sadhya by hetu is known as what? ठीक है, सो देखो यहाँ पर बोला है जो फैलेसी होती है, जो हेत्वाभास होता है, जो कि कंक्लूजन यानी कि निष्कर्ष से उत्पन्न किया जाता है, एंड कैसे किया जाता है, रिप्यूडिएशन जब होती है साध्य की हेतु की मदद से, तो हम इसको अगर प्रोड्यूस करते हैं, कंक्लूजन को प्रोड्यूस करते हैं, तो वो कौन से प्रकार का हेत्वाभास होता है, तो वो होता है विरुद्ध प्रकार का हेत्वाभास। विरुद्ध, अब देखो ये क्या होता है, हेत्वाभ्यास produced in conclusion due to repudiation. Repudiation का मतलब होता है टू रिफ्यूज टू एक्सेप्ट, किसी चीज को एक्सेप्ट करने से मैंने मना कर दिया, ठीक है, हे, किसी भी कारण की वजह से। साध्य ऑफ हेतु, यानी कि साध्य ऑफ हेतु का मतलब हो गया किसी वैलिड रीजन की वजह से, किसी वैलिड रीजन को रखते हुए मैंने कंक्लूजन को एक्सेप्ट करने से मना कर दिया, तो वो होती है विरुद्ध। आपने सुना होगा ना कि मैं इस बात के बिल्कुल खिलाफ हूँ। आपने ए ने कोई बात बोली, बी ने बोल दिया कि आपने जो बातें कही मैं इसके बिल्कुल खिलाफ हूँ, मैं इसके बिल्कुल विरुद्ध हूँ। तो यही होता है कि मैंने एक सॉलिड कारण आपको बता दिया और बोल दिया कि मैं आपकी बात से रजामंद नहीं हूँ, मैं इस कारण की वजह से आपकी बात को एक्सेप्ट करने से मना करता हूँ, तो उसको विरुद्ध कहा जाता है। फैलेसी हेत्वाभ्यास क्या होता है इसको भी देख लेते हैं। ये एक मिडल टर्म होती है, मध्य मध्य टर्म होती है और appears to a reason but not a valid reason. Fallacy एक कारण तो होता है लेकिन एक वैलिड कारण नहीं होता है। तभी मैं कह रही हूँ फैलेसी अगर अभी तक नहीं पढ़ा है तो बता दीजिए मुझे, ठीक है, फिर वीडियो लेकर आऊंगी, तब आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। अब देखो फैलेसी जो होता है एक कारण होता है लेकिन वो वैलिड कारण नहीं होता किसी चीज का। मान लीजिए कई बार ऐसा होता है ना कि घर में आपसे कोई शीशे का ग्लास टूट गया, ठीक है, अब आपके मम्मी घर पे आए, आपके मदर घर पर आए, फादर घर पर आए, और आपने क्या करना था, उस ग्लास को वो टूट चुका है वो छुपाना था अपने पेरेंट्स से, तो आप क्या करोगे, उनको किचन में जाने ही नहीं दोगे, कोई भी बहाना मारोगे, धक्का मारोगे, बात को घुमाओगे, लेकिन उनको जैसे कैसे जबरदस्ती उस किचन में आने से रोकोगे। तो आपने क्या किया, असली चीज को छुपाने के लिए उनको भ्रमित कर दिया, इसको फैलेसी कहते हैं। बहुत सारे टाइप्स की होती हैं, ये सिर्फ एक एग्जाम्पल था। तो विरुद्ध हेत्वाभ्यास है, फाइव फैलेसीज होती हैं, ठीक है, जो कि फैलेसी ऑफ इन्फेरेंस को वायलेट करती है, जिसका उल्लंघन करती है। पहला है स्वभिचार, दूसरा है विरुद्ध, तीसरा है सतप्रतीक्षा, असिद्ध और बाधिता। बस इसके नाम याद रख लीजिए, काफी होगा। फैलेसी क्या होता है? सो देखो फैलेसी का मतलब अविश्वसनीयता, भ्रांति, धोखा, भुलावा, झूठा झूठा तर्क या फिर अशुद्धि, ये सब जो है फैलेसी के ही मीनिंग्स होते हैं। ओके, इसको एक एग्जाम्पल के साथ ही शुरू करते हैं, उसके बाद फिर डेफिनेशन पर जाएंगे। अब देखो मान लीजिए कि आपने मुझे आ, मिलने के लिए बुलाया, ठीक है, किसी एक पर्सन ने मुझे मिलने के लिए बुलाया और वहां पर क्या हुआ, मैंने देख लिया कि अरे यहाँ पर तो मिलने के लिए बुला लिया है, लेकिन जहां पर मैं पहुंची उधर ना पहले ये घर था जिसमें गलती से मुझसे आग लग गई थी, मान लीजिए, ठीक है, जहां पर मैंने मिलने जाना था वहां पर गलती से मुझसे ही आग लग गई थी। अब क्या हुआ, अब दूसरे पर्सन ने जिसने आना था वहां पर, मैंने उनका ध्यान हटाने के लिए क्या किया, उनको घर तक नजर आने ही नहीं दिया।
उनको पहले ही बाहर रोक दिया मैंने और बोल दिया कि ये जगह अच्छी नहीं है, चलो कहीं और चलते हैं। ये क्या हुआ, मैंने उनको धोखा दिया, उनको भ्रांति में रखा, झूठा तर्क देकर उनको मैंने बात चेंज कर दी, यानी कि फैलेसी का यही मतलब होता है। ठीक है, अब जैसे मान लीजिए एक और एग्जाम्पल लेते हैं, आप में से कोई एबीसी नाम के स्टूडेंट हैं हमारे पास, आप में से किसी ने हमसे एक क्वेश्चन पूछ लिया, ठीक है, क्वेश्चन पूछ लिया लॉजिकल रीजनिंग से रिलेटेड, और मान लीजिए कि मुझे वो क्वेश्चन का आंसर नहीं आता, तो मैं क्या करूंगी, मैंने क्या किया, मैंने आप लोगों को ये डायरेक्टली नहीं बोला कि मुझे इसका आंसर नहीं आता, मैं आपको कल बताती हूँ। मैंने क्या किया, आप लोगों की बात को बिल्कुल इग्नोर कर दिया, या फिर आपने जो टॉपिक छेड़ा था, आपने जो बात मुझसे पूछी थी, उस बात को ही बिल्कुल चेंज कर दिया, उस टॉपिक को ही बिल्कुल चेंज कर दिया। तो ये होता है फैलेसी। इसमें या तो हम सामने वाले की बात को अनदेखा कर देंगे, उनको झूठ बोल देंगे, अविश्वसनीयता दिखा देंगे, तो ये फैलेसी के मतलब होते हैं। डेफिनेशन पर जाएंगे तो आपको और भी आसान हो जाएगा। सो लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने हेत्वाभास पढ़ा था। हेत्वाभास क्या होता है, ये संस्कृत टर्म है जिसका मतलब ऐसे फैलेसी होता है। फैलेसी को ही संस्कृत में हेत्वाभास बोला जाता है। Fallacy is the use of invalid और अदरवाइज फॉल्टी रीजनिंग और wrong moves in the construction of an argument. ठीक है, भ्रांति किसी तर्क के निर्माण में अमान्य या अन्यथा दोषपूर्ण तर्क या गलत चाल का उपयोग कहलाता है। ठीक है, तो ये होती है फैलेसी। फैलेसी दो प्रकार की होती है, फॉर्मल फैलेसी यानी कि औपचारिक भ्रांति और इनफॉर्मल फैलेसी यानी कि अनौपचारिक भ्रांति। मैक्सिमम फैलेसीज जो एग्जाम में पूछी जाती है वो इनफॉर्मल फैलेसीज होती हैं, इसके बहुत सारे टाइप्स हैं। ठीक है, सो फॉर्मल क्या होती है, उन तर्कों को संदर्भित करती है जिनकी संरचना या रूप अमान्य होता है। इनफॉर्मल फैलेसी उन तर्कों को संदर्भित करती है जिनमें गलत या अप्रसंग अप्रासंगिक आधार होता है। ठीक है, इनकरेक्ट और इररेलेवेंट प्रीमाइसेस जहां पर होते हैं वो इर इनफॉर्मल होती है, और जहां पर इनवैलिड स्ट्रक्चर या इनवैलिड फॉर्म होता है वो फॉर्मल फैलेसी होती है। क्लियर? अब देखो यहाँ पर एक और डेफिनेशन है जो हमने अभी चीजें डिस्कस की थी। फैलेसी एक एरर होता है, ये कोई भी त्रुटि होती है किसी भी आर्ग्यूमेंट में, किसी भी तर्क में अगर कोई गलती हो जाती है, कोई एरर आ जाता है, उसको फैलेसी बोलते हैं, जो कि हमारे माइंड को डिसीव करती है, जो कि हमारे माइंड को भी धोखा देती है। जैसे मैंने आपको बताया, किसी बच्चे ने मुझसे कोई क्वेश्चन पूछा, मुझे उसका आंसर नहीं आता, तो मैं क्या करूंगी, आप लोगों को या तो मैं इग्नोर कर दूंगी, या फिर मैं आपको धोखा दे दूंगी कि ये तो ईजी क्वेश्चन है, या फिर मैंने उस वक्त बोल दिया कि चलो आपने जैसे ए नाम के बच्चे ने मुझसे कोई क्वेश्चन पूछा, अब मुझे लगा कि अरे ये तो मुझे आता ही नहीं है, अब क्या करें, तो मैंने आपको बोल दिया, किसी, किसी दूसरे बच्चे को बोल दिया कि चलो क्लास में आप बहुत शोर कर रहे हो ना, इसका आंसर बताओ। मैंने क्या किया, बात को चेंज कर दिया। या फिर आपने मुझसे क्वेश्चन पूछा था ए नाम के स्टूडेंट ने, मैंने आप पे चिल्लाना शुरू कर दिया कि अभी थोड़ी देर पहले ही तो इसके बारे में मैंने बताया, आपको फिर भी नहीं आ रहा। ऐसे करके जो हम बात को चेंज कर देते हैं अपना सेफ साइड रखने के लिए, उस चीज को फैलेसी बोला जाता है। बहुत सिंपल चीज है, बहुत सिंपल लैंग्वेज है। Okay, next we have informal fallacy. देखो यहाँ पर informal fallacy is a fallacy that is caused by content and context of the argument. Formal fallacy जो कि इनवैलिड लॉजिक की वजह से होती है। कई बार मैंने किसी को बहाना मारना होता है, कहीं नहीं जाने का बहाना देना होता है, तो मैंने कुछ भी इनवैलिड सी बात बोल दी, उसका ना कोई तर्क है ना कोई उसमें लॉजिक बनता है, तो वो क्या होगी, वो फॉर्मल फैलेसी होती है। ठीक है, सो देखो एग्जाम्पल्स हैं, अपील, ये सारे एग्जाम्पल्स इनफॉर्मल के ही हैं। Okay, appeal to ignorance, begging the question, false dilemma, moving the goal post, red herring fallacy, straw man fallacy. Red herring fallacy एक बहुत इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग है, इसको मैं यहीं पर बता देती हूँ। अब देखिए ए ने बी को कोई बात बताई, ठीक है, बी ने क्या किया, उस बात को ध्यान से पहले सुना नहीं, सुना नहीं और उसका कुछ और मीनिंग निकाल लिया और सी को वो कुछ और बात बता दी। अब सी के साथ भी सेम हुआ, सी ने भी उस बात को सुना नहीं और समझा नहीं और उसी बात की कुछ कुछ बनाकर डी को बता दिया, तो वो रेड हियरिंग फैलेसी है कि गलत सुना, गलत बताया और स्टोरी कहाँ से कहाँ पहुंच गई। ठीक है, सो वन बाय वन हर एक चीज को हम देखेंगे। ये देखो एक क्वेश्चन है, इसमें फोर टाइप्स की फैलेसीज हैं, यहाँ से मैं आपको ये चार टाइप्स बिल्कुल क्लियर कर देती हूँ। Which fallacy is committed in the following argument? As a society we have an obligation to support the needy. यानी कि समाज के रूप में हमारा ये दायित्व है, हमारी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम जरूरतमंद लोगों की सहायता करें। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि people who do not have sufficient resources have a right to the resources of the community. इसका कारण इन्होंने ये बता दिया कि जिन लोगों के पास पर्याप्त संसाधन नहीं होते हैं उनका सामुदायिक संसाधनों पर अधिकार होता है। तो क्या ऐसा होता है? सो इसमें देखो करेक्ट आंसर है बेगिंग द क्वेश्चन, आत्माश्रय दोष। ओके, सो देखो बेगिंग द क्वेश्चन क्या होता है, उसके बाद फिर ये बाकी के तीन टाइप्स को भी हम डिस्कस करेंगे। ये एक लॉजिकल फैलेसी है जहां पर आर्ग्यूमेंट में जो प्रीमाइसेस होते हैं वो अज्यूम करते हैं उस कंक्लूजन को। अब पहले जैसे जहां पर भी देखो इसका एक कीवर्ड बताती हूँ, जहां पर भी बिकॉज टर्म नजर आएगी, क्योंकि नजर आएगा, इसका मतलब है कि हमने ऊपर लिखी हुई स्टेटमेंट से उसका कंक्लूजन, उसका निष्कर्ष निकालने की कोशिश की है, है ना। तो बैगिंग द क्वेश्चन होता है कि क्वेश्चन के पीछे जाकर हम खुद से उसका निष्कर्ष निकाल रहे हैं। हमने क्या किया, सपोर्ट नहीं किया ऊपर वाली स्टेटमेंट को, हमने बस उसका कंक्लूजन निकालने की कोशिश कर ली।
In other words, the argument is built in such a way that it would only be seen as valid to those who already accept its conclusion. ठीक है, तर्क इस तरह से बनाया जाता है इसमें कि यह केवल उन लोगों के लिए मान्य होगा जो इसके निष्कर्ष को पहले ही स्वीकार कर चुके हैं। ओके, सो नेक्स्ट है देखो इक्विवोकेशन, वाक्य छल। वाक्य का पता है आपको, वाक छल क्या होता है, छल करना किसी के साथ, है ना। Equivocation involves using ambiguous language to conceal the truth or to avoid committing oneself. ठीक है, इसमें सच्चाई को छुपाने या स्वयं को प्रतिबद्ध करने से बचने के लिए अस्पष्ट भाषा का उपयोग करना शामिल होता है। अनक्लियर वर्ड्स का यूज अगर मैं करती हूँ तो उसको एक्विवोकेशन कहा जाता है। फैलेसी ऑफ कंपोजिशन था, फैलेसी ऑफ कंपोजिशन, ठीक है, सहिति, सहति दोष। तो ये क्या बोलता है, it assumes that what's true of the part must also be true of the whole. अब मान लीजिए इसका ये मतलब है कि पूरी स्टोरी में अगर एक भी बात सच है, एक भी उसका छोटा सा पार्ट सच है, तो हम मान लेंगे कि वो पूरी ही स्टोरी सत्य है। सहति दोष ये बोलता है कि जो अंश के सत्य के लिए सत्य है वो संपूर्ण के लिए भी सत्य होना चाहिए। अब किसी एक स्टेटमेंट का एक छोटा सा पार्ट अगर ट्रू है तो हम बोलेंगे कि अगर ये वाला पार्ट ट्रू है तो पूरी स्टेटमेंट ही ट्रू होगी, उसका कंक्लूजन भी ट्रू होगा। ये होता है फैलेसी ऑफ कॉम्पोजिशन। अगला प्रकार है appeal to emotion. Appeal to emotion is an attempt to manipulate an emotional response in place of a valid or compelling argument. मनोभाव आग्रह एक वैध और सम्मोहक तर्क के साथ पर स्थान पर भावनात्मक प्रतिक्रिया में हेरफेर करने का प्रयास होता है। सिंपल सी चीजें हैं, कुछ भी इसमें explanation की जरूरत नहीं है, बस कंफ्यूज मत होइएगा, चीजें बहुत आसान हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सेम आंसर है begging the question. So question देखते हैं, Mister Cobra is a murderer because he wrongfully killed someone. वो एक हत्यारा है क्योंकि उन्होंने गलत तरीके से किसी को मार डाला है। Because आ गया, because देखते ही बेगिंग द क्वेश्चन पर चले जाइए। ठीक है, एक स्टेटमेंट से दूसरे स्टेटमेंट का because क्या करता है, दोनों को लिंक करता है, कंक्लूजन बताता है। सो, वो बेगिंग द क्वेश्चन होता है, आत्माश्रय दोष होता है, जो कि बहुत एक इंपॉर्टेंट टाइप है। अब ठीक है, सो इसमें बाकी टाइप्स देखते हैं, एड होमिनेम और हेस्टी जनरलाइजेशन व्यक्ति विशेष के लिए, और अविचारी सामान्यीकरण देखते हैं।
ओके, सो पहले देखो यहाँ पर स्लिपरी स्लोप भी एक टाइप होता है। This fallacy occurs when it is suggested that a particular event will lead to a chain of negative consequences without sufficient evidence to support the claim. Very easy statement. ये वो होता है जब ये सुझाव दिया जाता है कि एक विशेष घटना, कोई भी एक इंसिडेंट आपके साथ हो गया, विशेष घटना दावे का समर्थन करने के लिए पर्याप्त साक्ष्य के बिना, बिना सबूत के मतलब, ठीक है, नकारात्मक परिणामों की एक श्रृंखला को जन्म देती है। एक इंसिडेंट हमारे साथ हो गया, उस इंसिडेंट में हमारे पास कोई सबूत नहीं है, कोई वैलिड एविडेंस नहीं है, एंड वहां पर जो एविडेंसेस थे उससे क्या हो गया, नेगेटिव रिजल्ट्स आने लगे और स्टेटमेंट नेगेटिव हो गई। ओके, बहुत इजी है। Next we have ad hominem, व्यक्ति विशेष के लिए। This fallacy occurs when an argument is attacked by attacking the person presenting the argument rather than addressing the substances of the argument itself. अब देखो, ये बहुत इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल के साथ मैं बताती हूँ। व्यक्ति विशेष, किसी एक पर्टिकुलर पर्सन, किसी एक पर्टिकुलर पर्सन की पर्सनैलिटी पर अटैक करना is called ad hominem fallacy. Same example लेते हैं, कोई एक स्टूडेंट है ए, उन्होंने मुझसे कोई एक क्वेश्चन पूछ लिया, मुझे उसका आंसर नहीं आता, फिर मैं क्या करूंगी, मुझे लगेगा कि अरे मैं तो टीचर हूं, मैं अगर बोल दूं मुझे नहीं आता, ये लोग तो मेरा मजाक उड़ाएंगे, है ना, मेरी इमेज डाउन हो जाएगी। सो मैंने क्या किया, मैंने आपको पहले बोल दिया कि अभी तो बताया इसका मीनिंग तीन से चार बार, अब मैं गुस्सा करने लग गई, डांटने लग गई। करते करते मैंने क्या किया, क्वेश्चन वाले मुद्दे से बाहर निकलने के चक्कर में मैंने इस पर्सन ए की पर्सनैलिटी पर अटैक करना शुरू कर दिया। मतलब मैंने यही इनको बोलने लग गए कि अच्छा आप बार बार क्वेश्चन पूछ रहे हो, क्लास में आपका ध्यान होता नहीं, क्लास से बाहर यहाँ वहाँ घूमते रहते हो, घर पे जाके पढ़ते नहीं हो, दिमाग तुम्हारा काम नहीं करता। इस तरीके की स्टेटमेंट जनरली बोली जाती हैं। आप लोगों ने भी जरूर कभी ना कभी अपनी लाइफ में टीचर से सुनी होगी, जो कि बहुत गलत बात है, बट होता है, खास करके स्कूल लेवल पर ये बहुत चीजें होती है, है ना। सो, इस तरीके से मैंने क्या किया, टॉपिक से बाहर निकलने के लिए, मुद्दे को चेंज करने के लिए आपकी पर्सनालिटी पर अटैक करने लगी कि खुद आप टफर हो, खुद आप पढ़ते नहीं, क्लास में ध्यान नहीं होता, खिड़की से बाहर देखते जा रहे थे तो कहाँ से आएगा। पर्सनली पर्सनालिटी पर अटैक करने लग जाओ मेन मुद्दे को छोड़कर, तो वो एड होमिनम होता है। देखो अब पढ़ो इसको फिर से। This fallacy occurs when an argument is attacked by attacking the person presenting the argument rather than addressing the substance of the argument. कि जिस बारे में बात चल रही थी, जिस बारे में चर्चा हो रही थी, उस चीज को छोड़कर आपकी किसी पर्टिकुलर पर्सन पर, उनकी पर्सनालिटी पर मैं अटैक करने लग जाऊंगी। ओके, ठीक है। सो ये है इस तरीके से।
इक्विवोकेशन हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, एग्जाम्पल्स आप देख सकते हो इस वीडियो को पॉज करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, you really must try out to be selected in the basketball team because my uncle who teaches philosophy says that you have a real potential. अब देखो यहाँ पर बिकॉज भी है लेकिन दो अलग अलग चीजें हैं, तो ये है अपील टू इनअप्रोप्रिएट अथॉरिटी। इसमें क्या हुआ, An appeal to inappropriate authority is a type of logical fallacy in which an argument relies on authority of someone who is not an expert or does not have relevant expertise in the field being discussed. नहीं समझ आया? फिर क्वेश्चन को पढ़ो। You really must try out to be selected in the basketball team. अब मैंने ए को बोल दिया कि आपको जरूर बास्केटबॉल ट्राई करना चाहिए, आप जरूर सिलेक्ट हो जाओगे। अब उसने पूछा अच्छा आपको ऐसा क्यों लगा, तो मैंने बोल दिया कि मेरे एक अंकल हैं एक्स नाम के, एक्स नाम के एक मेरे अंकल हैं जो कि फिलोसफी के टीचर हैं, उन्होंने बोला कि आप में ये पोटेंशियल है। अब इसमें क्या हुआ, इसकी पर्सन ए की किसी ने तारीफ कर दी, लेकिन वो स्पोर्ट्स टीचर नहीं है जिनको कि पता है रियल पोटेंशियल गेम्स के बारे में। वो क्या है, वो एक फिलोसफी से रिलेटेड टीचर है जिनको गेम्स के बारे में इतना नॉलेज नहीं है अकॉर्डिंग टू दिस क्वेश्चन। ठीक है, सो बास्केटबॉल टीम के कोच अगर ये बात बोलते तो ये अपील टू इनअप्रोप्रिएट अथॉरिटी नहीं होता, तो ये बैगिंग द क्वेश्चन होता। लेकिन क्योंकि यहाँ पर इनकी तारीफ या इनको कोई सजेशन दिया गया है एक ऐसे पर्सन के द्वारा जो कि खुद उस फील्ड से बिलोंग नहीं करता, जो कि खुद उसमें एक्सपर्ट नहीं है, उसमें विशेषज्ञता उसकी नहीं है, तो ये हो जाएगा an appeal to inappropriate authority. Okay, so I hope everything is clear till now. ठीक है स्टूडेंट्स, सो अभी तक जितने भी टाइप्स हमने किए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हमेशा की तरह मुझे मोटिवेटेड रखने के लिए आप क्या करोगे, कमेंट करोगे, वीडियो को लाइक करोगे, नेक्स्ट टॉपिक भी जरूर बताओगे। और मंडे से हम ट्राई करेंगे कि मैथमेटिक्स और रीजनिंग के क्लास आपके लिए लेकर आए। सो जितने भी स्टूडेंट्स को मैथ्स, रीजनिंग और डेटा इंटरप्रिटेशन के क्लासेस चाहिए तो मुझे वो कमेंट करके बता दीजिएगा। तो thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the very best.